नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स करेंचीर के लिए सोच skipping है जॉव सहना खाओाइब । Щ得 बेहाँ़ कर दो घट जो है कर दो सदिया दो अ खर्डेशान कर फ्रेस्ट द्रेस्ट रखे टेंडने के विए कि अपार तर्डेस्ट राइजेंड राइज़गी स्वेडिर एकि अपारा। कटवास्ट कटवास्ट रोल फास्ट डियवलप गला बैगर्पास्ट कमाऊन कुक्ट 아파 बेटा बड़े आराम से रही दियृत रहें सुना दूहें कुछ आन Clipvet. ब्धाक अम्हुंत दीं मुझनर। तुम लोगों के लिए ये सिर्फ एक पैंट्री कार होगी लेकिन मेरे लिए एक पैरामिलिटरी इस सिर! कॉन था। बेटा ऐसा क्यों कहा वह आपने ही तो पारामिलिटरी फोरस कहा था ना देखो ये सब शब्दों से खेलना मैनेजर को देखते ही काम करने का नाटक करना काम से चोरी करना यह सब यहां नहीं चलने वाला चुप करना रहे क्या बुला चुप करना ओ लिसन लेबर्स अपनी पैंट्री सर्विस में फर्स टाइम लॉंच कर रहा हूं इतनी चटू लॉंच आँ यह यार एफम की सारे चैनल आते हैं ड्यूथा हाथ में ये अई ये नहीं पता नहीं पता सर्श्रा एक दूसरे असस आसानी से बात कर सकते हैं तो गाओं में अप्यू दूख कर सकते हैं हानी की आनी से बी बात कर सकते और अंग्ड़ BURER घूरा नमबर टेन अच्छा सुनो इस पेपर में जैसा लिखा है उसे देखर अपना उठा लो कोई दूसरे का मत उठाना इसको आगे बढ़ाओ एक बात और ये वाकी टॉकी से कैसे बात मुझे पता है सर तुम्हें तो पता नहीं था ना तब पता नहीं था अभी भी नहीं पता है इस तरफ का आदमी जब बात खत्म करके ओवर बोलेगा ना तब दूसरी तरफ का आदमी बोलेगा तब फिर इस तरफ जो खड़ा है वो सर मुझ बंद करके खड़ा रहेगा बेटा तुम कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हो नहीं सर कहीं उतार न दू संबल कर उन लोगों को जो नए-नए काम पर आए हैं पैंट्री के रूल्स बता देता हूँ रूल नंबर वन किसी भी हालत में कंप्लेंट वो पैसेंजर के हाथ में नहीं आनी चाहिए और रूल नंबर टू सर जावेद तुम बता दो चाहे हो या काफी कस्टमर पीने के बाद ये बोले कि चाहे पानी जैसी और काफी बिल्कुल काड़े जैसी है और मूँ पर थूख दे मूँ धोकर आना चाहिए मूँ साब करके मुश्कुराते हुए थैंक्यू सर, थैंक्यू मैडम बाई-बाई बोलकर वासे निकल लेना चाहिए तो सारे पैसेंजर उस मैनेजर कमीने को लेकर रहा हो ऐसे बोलेंगे तु तो फसा दो मुझे यस सर वही में रूल है मैं किसी भी तरह से न फसूँ इस बात का तुम्हें पूरा खयाल रखना है उसके लिए तुम कुछ भी कर स सकते हो कैसा भी जूट बोल सकते हो और सिर्फ मेरे लिए ओके सर तो ऐसी अफ़ पहला देंगे कि मैनेजर को स्वाइन फ्लू है क्यों टाइफार्ड चिकन गुनिया डेंगू ये सब बोले ना आपके चेहरे का जो शेप है उस पर स्वाइन फ्लू ही फिट बैटता है डिस इडली बड़ा पुंगल बड़ा एक पुंगल बड़ा देना और दो इडली बड़ा बर्त कनफर्म कर दीजेना सर जोड़ा सबर करो ना से जितना पैसे कहेंगे दे दूंगा बस कनफर्म कर दीजेना सर तो एक के पांच लाग लगेंगे चलेगा मजाग क्यों कर रहे हैं स तो वेट करो जहासी आती कुछ कंफर्म करके बताता है जहासी काव आएगा सर तो ने मुझे समझ क्या रखा है हां जहासी आएगा तो बाहर देख जाएगा तो जाएगा तुम लोग यहां पर ऐसे क्यों खड़े हो दर्वाजा अंदर से बंदे क्या तो फिर माजरा क्या है माजरा चोटा है लेकिन तू आएगा तो पड़ा जाएगा तू जाएगा तो यार तेरी शायरियां सुनने का मन कर रहा था मेरे दोस्त वहां को जाएगा इसी बात का जग अपना काम करो चलो निकलो यहां से श्रीशा का ध्यान मैं ही रखोंगा इतनी देर से हम जगर रहें अंदर जाने के लिए और तू चला जाएगा तू बाजुहाट तूम सब जूनियर हो मैं तुम लोगों का सीनियर हूँ तो मैं ही जाओंगा ना अरे बुज़ूर आत्मी पिलेकर नहीं दिखाई ना कहां हो ओवर सरे सफाइब में हो सर सरे सफाइब में है सर तो जूट बोल रहा हूं क्या सब कहा मार कहा हो और क्यों तुम सब लोग एचे वन के दरवाजे पर खड़े हो कर टाइम पास कर रहे हो सूपरवाईजर भाई आप भी ना कम से कम मुझ अच्छों जैसी बात करने लगा अच्छों जैसा नहीं हूँ इनोसेंट हूँ ऐसे ही सारे हेचे बन के दरवाजे पर खड़े रहो पैंट्री का दिवाला निकल जाएगा मैं तो चला एटू सुचा थे एक समझदार असिस्टेंट मिल जाएगा पर चुगली करने वाला असिस्टेंट मिलेगा ये नहीं सुचा था इस ग्रेट एक गुंगा मुँ तोट जाएगा समझना क्या मुझे तुझे क्या आपको नहीं दे रहा है नहीं जाने दूगा मैं किसी को नहीं देने बाला अई पुट्टि तुम सुपरवाइजर हो या स्पाइडर मैन ऐसे चिपक कर घड़े हो यह पीड को जमा है कुछ नहीं सर वेल अच्छा को नहीं जानते हैं अच्छा मतलों पोटो बना दिये हीरोईन है बेटा मैं नहीं जानता तुम सब यहां पर क्यों खड़े निकले यहां से बेटा एच्छेवन को तुम समभलो किसको कहा जाना यह मैं त्यकरूंगा यहां से पाहर कौन निकलेगा मैं त्यकरूंगा चाय आथमी बीचे जुकने में एक अफता लेता है जो बाई जी हम संभाल लेंगे आप अपने काम पर ध्यान दीजिए अपना ध्यान रखिए सर जिन्दगी का एक मकसद कि किसी हिरोईन से प्यार करके उससे शादी करने बहुत बारिश हो रही है सर मतलब अच्छा शकूंजी सर शिसा की आखरी मूवी में उसके भीगने के बाद और बेटा सर भी सिक्टम सरही होनी चाहिए कोई भी कंप्लेन नहीं अनी चाहिए अब किचन में तुम ही जाकर अदो कि एक बार इस्तेवाल किया हुआ तील दुबारा इस्तेवाल होना चाहिए और हाँ जब भी उसे कुछ देना तो यह कहना कि मैनेजर सहाब में आपके ल जब तुम मेरे बारे में ऐसा बोलोगे ना तो वो खुद तुम्हे बुलाकर मैं संभालूगा सर क्या कर लोगे मैं देख लोगा सर कि वो आपके बारे में अच्छा बोले मुझे पता है तुम जरूर देख लोगे और बीच बीच में मेरी नजरों से देखना तो तुम समझ कि तुम्हें क्या करना है मुखी मैं सब सम्हालूंगा सर मैडम मैं स्लिपर में जा रहा हूं कुछ काम होगा तो बुला लिजे का मुझे सुन में का ध्यान कना ठीक है मामा कि तुम्हें कि पेंट्री मेडम मैं आपका बहुत बड़ा फैन मेडम आपकी आखरी मूवी पूरी भीगने के बाद च्छाता क्यूं सुपर मुवी है मैडम क्या किरदार निभाय ता आपने क्या एक्टिंग की थी मेडम हला मच गया था मैडम डीवीडी पर थीएटर में ऐ त्यूस भार पहली बार में समझ नहीं आई एक मैडम आप मुवी से ज्यादा सामने खुब बशुरत लगती है मैं आपके साथ एक सिल्फी लेन अचाहता हूं मैडम अरे पेवकूफ मैं श्रीशा की तच अप करल हूं भीना तच की ले लोंगा मैडम फो मैं श्रीशा की तच जब कर्ल हूं असिस्टंट असिस्टंट सरोजा सविए तुम्हा किस्से बात कर रही है पांट्री आप पांट्री पॉर मैं भ्ला है बुला-बॉला-बॉला-बॉछ बेक्फिस्ट मैनी में क्या है इडली पॉंगल पुरी वड़ा ब्रेड ओमलेट केलोग्स दिद मिल्क मैनम एक पॉंगल वड़ा और एक पुरी भाजी एक पुरी भाजी ब्रेड ओमलेट ब्रेड ओमलेट मेरे लिए इतना काफी है इन लोगों से भी पूछलो कि इन्हें क्या चाहिए इतना काफी है मैं भी डाइट पर हूँ ना ब्रेड बजे आपको सूप नहीं चाहिए सूप है बड़े बड़े पकोड़े हैं हमारे पास समोसे बनेंगे कटलेट मिलेगा क्या भी मामी के लिए नहीं मिलेगा चार बजे मिलेगा कटलेट भी है तो एक काम करो पैंट्री मैनेजर को बोलो हे रोइन शीशा को कटलेट चाहिए उसके लिए स्पेशल बनवा कर भेजे अरे मेडम वो मैनेजर खूसट बुढ़ा ओ है मेडम पागल है वो कौन है वो मैनेजर उसका चोड़ी है मेडम ओल फेलो आपको कटलेट चाहिए ना मैं बना कर लाता बार बार बुलाओंगी हां तेरी तो सरोचा तुम मुखी का नंबर ले ले रही हो ना बोलो बोलो ना 916 677 तुम और मैं दोनों हो जाएंगी एक तुम और कौन 3411 तुम्हारा नंबर मैं कॉल करूँगी पर मैं उठाओंगा तब ना फाल तुम नंबर में उठाता नहीं हो नोट कर लो बोलो 999-4286-891 नाम सरोजा रोजा आर ए जे ये क्या राजा क्यों टाइब कर रहे हो ओ ओ मिसिंग है क्या फोन में फोन में लड़की का नंबर सेफ करके रखते हैं तो रात को लड़के लोग नंबर निकल कर मस्ती करने लगते हैं इसलिए इसलिए ओ कितना अच्छा गोल मटोल है ना क्या ये कुत्ता चिंकी ये मन कर रहा है ऐसे ही प्यार करता रहूं जुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ आपने जैसा बोल दिया और बोलो बेरे बारे में बोल बोलकर तुम जो बील्डप क्रियेट गरोंगे तब हीरो की एंट्री जो है और भी मस्त हो जाएगी तरहोगे ना अल्रडी क्रियेट करके आया हूं सर और क्रियेट करों और प्रक्रिट करों सर्गौनस और कुछ क्या बना रहे हो ड़ाओ कैप्टैंब इसे बीच में नीकाल कर नहीं बना सकते कैप्टैंब तुम्हें नीकाल कर मैं बना बस पंसमें कर्टलेट तैयार हुदा घ्राइब अराम से समय कर बढ़िया करम बینता के जए तीन सर थी कहीं बीच में ये तो नहीं मार रहा है एक मेरी श्रिशा के लिए और एक मार दूगा तूम अबस तलो अरे भाई श्रिशा को देखा क्या बता ना कैसी है अश्रीशा को छोड़ना इसके साथ एक लड़की थी आप ते पागल मोटी जिस्के पास बुच्ता रहता ह वही न, चलिकल, क्या हुआ या, क्या क्या हुआ या, तुझे आज कल सच सुनके गुसा आता है न, हाँ भे आता है, चलिकल, जा जा कर जावेद को बोल जा, उसके शायरी सुनुगा बोल दे, बोलना, क्या सुनेगा, बात मैं, यार, श्रीशा के साथ एक और लड़की आई हुई है, वो, सड़ी भी पेस वाली, एक दम खूब सुरत अच्छी है, समझा, उसको जब से दिखा है तब से, कितनी लड़कियों को क्रॉस करके आया हूं, लेकिन, ये अंदर तक घुस कर, ऐस तबला बोजा रही है, ये, नाम क्या है उसका? भानू है, उसका नाम? गोरी है, एक निर्की बोड़की गोरी सा, उसका नाम रेजीना है, वो नाम क्या बता है? सरोजा, ओमर? करीबन उनीस बीस होगी, बेचारी, क्यों? छोटी उमर में शादी हो जाएगी न, किसी और के स गोर क्या रहा है, तेरी किस्मत ही ऐसी है, आएगी किस्मत, हाँ बलो बड़ी मैं, जावेद, तेरी बहर पास ही लगाने जा रही है, रोनी को फोन दो, तेरा बहियो बात करना चाहता है, बात कर, बात कर, रोनी रोते हैं नहीं बैटा, क्या हुआ तुम्हें, बैया, मुझे किस्मत ऐसी है, इस जद में मेरी शादी ही नहीं होगी, यही मेरी किस्मत ही, रोते नहीं बैटा, रोनी, तुम्हे एक नट रुको, मैं किसी और को फोन दे रहा हूँ, वो बोलेंगे कि तुम मुने पसंदो, उसके बाद देखना आप, कितनी जल्दी तुम्हारी शादी हो हलो, मुझे तुम बहुत पसंदो, दीदी, लड़के वाली वापस आगे, रोहनी बहुत पसंद है उन्हें, जबाद कर रहे, जावित भाईया ने बोला था, तब ही मुझे भरोसा नहीं हुआ था, आप पार बाईया, तुम्हे ज़रूर एक बार उने लेकर हमारे गावान बढ़े जरूर, जरूर लेकर आँगा, जरूर, पक्का आँगा, जरूर, पक्का आँगा, तुम्हें भी, मुझे भी यकिने था कि बात ऐसे बन जाएगी, तेरे कहते ये बाई, ये ट्रिफ रात बने के बाद एबार गाउन चलना, ये, मजाग सूझ रहा है क्या, तू द जबकियों के बारे में बोते समय भी मुझे एसास हो जाता था लेकिन इस रड़की को देखते ही अन्नरजीत से एसास होता है लेकिन शब नहीं निकल पा रहे हैं ऐसा ही ना तब तो यह पक्का वाला प्यार है मैं मदद करूगा तेरी तू कैसे मदद करेगा फुल फिल के साथ शायरी पेश करता हूं वही लिए क्यों से देदे छोड़ चुपकर देख बाई यह काम है फोरी करें का चोली कि वापस दिखना उंप यहीं वापस से चोली लिखना है जका बीश मंद बोलतर है इंगा उना हश ही फोरी चोरी इस को हुआbenud कि एकिया ये ओनानों इसे फट जाएगी वो इसको हाट बोल कि एस थी खागआू इसे थाऊने है। बॉलकेश पड़ कर मढ़र बल STE ली पेकर Governor Sorry पेटा। सो बोल कर देना। क्या बोल कर देना साना की मेरा दिल है जाना सान। अगर उसका तिल बूलेगा तब तो उल्टा को जाएगा ना इनुसेंट वाइट मैडम आपने जो अभी अपनी नई वाली फिल्म में गाना गाया था ना उसके लिए कितने टेक्स दिये थे एक लाइन पांच से छे टेक में पांच सुछे टेक मैं तो कोई भी सॉंग बस एक ही टेक में का सकती हूं वह सॉंग है ना उसके दूसरे अंत्रियों में जानेवन जगा पर थोड़ा सा सुर गया है बस है ना वह आटो ट्यून कर देंगे तो अपने आप ठीक हो जाएगा तेरे बेसुरे गले से निकला हूँ गाना भी ठीक कर सकते हैं वो ओ मुझे किसी आटो ट्यून की ज़रूरत नहीं है मैं तो ऐसे ही गाल सकती हूँ आखिर तु है कौन तु श्रिया गोशाल है ना सुनिया ना क्या अब जब मैडम अपनी नेक्स रिकॉर्डिंग में जाएंगी ना तो म्यूजिक डिरेक्टर सर को मेरा गाना भी सुनाने के ल कटलेट आपके लिए मैं खास बना कर लाया हूं अब पैंट्री यह क्या है कटलेट है वो तो मुझे भी दिख रहा है बाकी सब को राउंड शेप में दिया मुझे हाट शेप में क्यू दिया अब एक ही तो हाट है तो सभी को थोड़ी दे सकता हूं इसलिए सिर्फ आपके कहां नहीं चलेगा तो काहां चलेगा और अख्री बार बोल रही हूं अगे से जिसको भी दोगे ना एक ही शेप में देना समझ गए तुम जानते भी हो मैं कौन हूं चम्ची नाए मेरे हाथ में डिब और तुम्हारे हाथ में चम्मच बस वही तो बोला अगले साल से मैं इ देख लेना फ्लाइट में चाहोगी तो दिखेगा फोट बोर्ट पर खडी रहोगी क्या मैं उसके पंक पर बैट कर जाओंगी पर टो है ju है अरे आसे लट रखने से अच्छा आ तो शोले के संजी कुमार लग रहें आप मुखी मुखी क्यों कर रहें तेखो मुखी कुमार मेरा स्टूडेंट है मेरे दिल को कड़्ट के शेप में लेकर गया है उसे देखकर श्रीषा श्रीषा वो कुर्ट बनाने वाले स तुरंत मिलना चाहेगी बुरा नहीं माने तो एक बात बोलू वो नहीं सर, वो हिरोईन है अपनी जिन्दगी में पता नहीं कितने बड़े लोगों से मिली होगी वो उन सब को छोड़ कर वो आप से प्यार क्यों करेगी उसका दिमाग नहीं खराब है जल रहा है तू हिरोईन को तो हर कोई पसंद करता है सर यहां तक कि उन्हें कुट्टे भी पसंद करते हैं चल जा अरे हाँ माहा शायर जी इदर आई है कोई ऐसी शायरी है जिससे वो फट से पढ़ जाए है ना सर तुरं पढ़ जाएगी प्यार का पिंजरा तू छोड़ दे सब कुछ ठीक चल रहा है तू कूड़ा कर देगा चपल खाएगा तूसकी मुकी कुमार क्या हुआ सर कब से मैं इंतजार कर रहा हूँ चल दर आई दर आई दर आई दर बैट यह क्या आतादिल यहां पर है उनका है यह आपको देने को बूली है शिशा बूली है उनकी माँ मेरी उम्र बताई उसे पिना एक्स्परियेंस के लड़के को भेजेंगे तो ऐसा ही होगा तू थोड़ा कम करते उम्र ना सर बोलना अब उठ और जाकर अपना काम कर थैंक सर ताना कबूतर को डालने को बूला था और इक गृत कूपर उसकर आगया है कभी हार नहीं माननी चाहिए कूरियर बॉय तू परिशान क्यों होता है सॉरी सर मैं सही बूल रहा हूंगा काम करना यार काम कर ऎदे बाड़े और संसके खना यार करीशना कर दिवाना बना लिए!! बनादिया आ ш테ा नीचे घरा है ना ठीक से बनाना सर आप अम अबना दिल बना हूंपाए ना स्रमाट्र लाकिंग ना इस ना बेटा सर ऐसो से कंसर्ट करने की ज़रोत है नो नो क्या बोलकर दू है तुझे प्यार हो गया है ना हो गया कुछ सूझ रहा है तो बस वही जाकर बोलते वही बोलकर देने वाला हो गया ला जवाब बेटा हम जो बात करें वह बीना जाने हास रहे है यह लोग बोलोग एंसी इस भागल है पागल बागल है तुम यहार आओ तो यह लोग तुम्हें कंफूज कर देंगे हाठ ठंडा हो रहा है तुम लेकर जाओ ठीक है और इस बार तुसे जरूर मेरे लिए पटा लेका जानता सूब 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 है घुल गया है सूप को अच्छे से मिला कर पिना तो पूरी ताकत से गाली दे सबोगी जावे दक्तर सर बोलिये ना मैं ड्यूटीपर हूं सर क्या बात है एक सवर्दस शैरी आ रही है जरा सुन लेना या राइटर साब आप मुझसे पूछ रहे हैं अपने राइटर साब है हेलो मुखी हाँ मेरा खास दोस्त है क्या हुआ सर डाउट है डाउट सर यहां बहुत डिस्टरबंस है मैं बहार आ जाता हूँ यार आज के बाद तु जो शैरी सुनाएगा मैं सुनूंगा तु बोल रहा है सुनने को मैं तो शैरी बोल गया तु होटल में बैठकर सुनेगा तब भी तुझी कुझ याद नियागा हां सर एक मिट यार जुल्फों के गर्म साय में सर क्या बोल रहा है थोड़ा यूजू जुल्फों की नरम छाओं में कैसा रहेगा सर यह तो पहले ही आचुका है अगर अच्छा है तो एड कर दीजिए सर अपने बीच क्या धन्यवाद सर तु मेरी सुनेगा या नहीं सर इतनी जल्दी दूसरी शैरी कैसे सर पहली का सुनाई ठीक है सर मैं लिखने के बाद आप कैसे जानते हैं वह कैसे बोले तो छे महने पहले ही जैसे तुम आ रही हो ना इसी कंपाट्मेंट में जावे दक्तर जी दिली से नैशनल अवाड लेकर वापस आ रहे थे तब मैं ही उनको बार बार सर्वीस दिया करता था एक बार सर्वीस देते वग मैंने देखा तो वह लुएमने पर जब चार लॉर ज Date रहे ँट मैं है कि तुर्ण पूछा की तो कैसे यह है नहीं मैंने तुरंण पुछा क्या परेशानी है तो बोले कि इशारी लिखने में फंसगया हूँ बोडो मैं और मैं लें फंसक करते हैं तो यह ही षाहरी हारी ये तो और फ्र प्रशानी होती है काम भी ठीक से नहीं होता है सर का अभी भी देखो ना सर कह रहे थे जुल्फों के गरम साय में मैंने कह दिया पुराना उसके बाद मैंने जुल्फों की नरम छाओं में तो उन्हें अच्छा लगा जावेद सर्से मेरी बात करवा सकते हैं क्यों बरोजा नह अशे बात नहीं है उनकी तो कहीं में असे युज्क डिरिक्टर से पहिचान होगी तो मुझे भी कोई काना गाने का चान्स ओ तो तुम्हें सिंगर बनकर फेर कि अबिश्टर जी से बात करी है बस यह ना मसाला चाहे हाँ बोल जावे दक्तर जी चोरी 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 अभी तक सोचा नहीं है सर लिखते ही भेच दूँगा सर अरे तू क्यों सोच रहा है क्या तैयार है देखा इतने में और पूछने लगे हैं गाड़ी अभी तक आगे बड़ी नहीं जावे जी अपनी पहचान की एक लड़की है नाम सरुजा है बहुत ही खास है उसको सिंगर बना है तो मैं उसमें क्या कर सकता हूं जावे जी आपकी तो प्रीतम जी एयार रह्मान जी ऐसे बड़े-बड़े म्यूजिक डारेटर की साथ पहचान है सर इसलिए थोड़ा इसकी भी हेल्प कर देंगे तो सर लाइफ बन ज मैं सरुजा मेरी बहुत इचा है सर कि में बहुत बड़ी संगर बनूँ इच्छा जो है ना वो किसी की भी हो सकती है इसलिए सब मुझे गाना गाने का एक चैन्स मुखी के दोस्तों सिर्फ इसलिए इसलिए नहीं हां सर मेरा टैलेंट इख रहमान के घर से बिलावाया लग किजिए मुखी के साथ बैठ कर खाना रिकॉर्ड करके हमें वाट्सअब कर लीजे मैं उन तक पहुचा दूगा रहमान सर से प्लीज मेरे बारे में बात कीजेगा देखा वेटा सरो जा अपने मुखी के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ क्योंकि दोस्त ही सबसे बढ़कर होत जा रहे है तो भी काड़ ना चाहता रहे है क्या है रङता हूं सर बहँता हूं सर अबश्चिता हूं से ओक रखा ऊठाओं मुझे तो यंगी नहीं हो रहा है लुप हूं से का उचिए ये जगा थीक है न चलो का थेरा होंने लिए हो तुम्हें तुम्हें नमटरम चुम्हें आख ऍट आप सुनते हैं अच्छी किंग तुम्हें अच्त के sit है अभी तक तो नहीं है गधिया में सींगर आर्स वह पक्रांटर भार्स तुम्हें को I did share मैं सच में बहुत अची सिंगर हूं कसम से सिंगर हो वो क्या है ना आवाज थोड़ी अजीब सी अलग सी निकल रही थी इसलिए वो शूटिंग्स में अलग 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 जगह का पानी पीकर थोड़ा सा खराब हो गया है थोड़ा सा हम स्कूल में सब मुझे कहते थे कि मेरी मेरी आवाज चित्तरा मैडम जैसी है चोटे-चोटे प्राइस भी जीते है मैंने ममी भी कहती है कि मेरी आवाज श्रया घुशाल जैसी है पता नहीं अब ऐसी क्यों हो गई मतलब गला खराब होने की वज़े से ही आवाज ऐसे निकल रही है यह बोलना चाती हो हां कसम से मा बन गई इस साल तुम्हारे ही गाने हर गली में बजेंगे तुम्हारी आवाज सुनकर लोग कैसे मरेंगे देखना जरू मरेंगे बहुत टाइम हो गया है मैडम ढून रही होंगी मैं चलती हूँ तुम दूद ले कर आओगे ना अरे तुम टेंशन चोड़ो मैं लंच टाइम में दूद के साथ आता हूँ बड़ी लाईचर कले मच डाल कर लागा तुम पक्का सिंगर बन जाओगी अधी प्यारी कोयल चित्रा की तरह और बाकी श्रेया घोशाल की तरह अब से तुम्हारा नाम चित्रा घोशाल चित्रा घोशाल हँ Train numbers 11015 D C Express is now arriving at platform में कर दो आप कर दो तुम लोग आजाब आफ जल्दी चलो जरो आफ ओ तो!!!! लेकिन सिर्फ खाना पुरती के लिए मैं सोच रहा हूँ कि रिजाई नहीं कर दो आप के लिए उपके लिए रिए किसा रिए यह ज जमी यहां पर सोने का नहीं चल जाए जिमें यहां देख जिमें और चुप रहा है कि तुम्भो किदर है कउन आ तुमें यहां क्या कर रहा है समझाश नौर्थ का Рाओ किस से लिए यह हाल है आड़ी दिखा सब्सक्राइब कोफी कुछ पिंगे कोफी आपके लोगे तो मेरे लिए सब्सक्राइब नहीं खाना भूल गया कैसे भूल गया तुझे पता है न दवाई खा लूंगा अधिस्टाइब करेंगे तो आप काम करेंगे तो फिल आराम कैसे जाना पड़ेगा एक बात बार-बार क्यों बोल रहा है प्टा इसी बाते क्यों खर रहा है फोन रख्या प्रखने को बोल रहा हूं पर अच्छे के लिए ही हूं पेट एक्स्क्यूज में सर में कम अंधर इसकी एक ही वजय है वह हूं है ऐसा सब बोलते हैं सर कुछ लोग बोलते हैं सर यहां कोई भी वी आईपी आए तो मैं खुद आकर सर्विस देता हूं सर क्योंकि यह वेंडर लड़कों पर भरोसा नहीं कर सकते सर नाइस ना सर मैंने कोल्ड कॉफी नहीं मांगी थी सर बस सेफटी में सर यह विंडर वो है ना सर मेरा शिष्ट है सर आपको जब भी किसी चीज की ज़रूरत हो तो आप मैं बुला लूंगा थैंकि सर लेकिन तुम बताने इस लड़के को बेजना सर तो फिर मैं बन करके चलते हैं सर फ्लास्क फ्लास्क हमेने चलता हूं सर देखा ना देखा अरे वह वाला देखा नहीं कितने बड़े इंसान है दूसरे बड़े इंसान से छोटे की तरह काम नहीं करवा सकते इसलिए प्यार से बाहर भेज दिया इनकी तरह ब्राट वाइट ओपन रहना चाहिए यह सब बड़े गिफ्ट होते हैं तुम जैसी नेक सरोजा ज़ला पेर दबा देखो तो अच्छे से देख देना सर तुम को नो मैं टीटी यहां पैंट्री मेनेजर मैं आंटी मैं आपको सूचकर नहीं आए था क्या कर दिमाग नहीं है क्या इस प्रिस तो भी है तो बूड़े लोग ऐसा करते हैं क्या पदमाश कहीं का पागल है माजी पागल हुए चोप्रजी यहां से जाना है या नहीं जाना है मेरे लिए इनको माफ कर दीजिए तुम्हारे लिए माफ कर देती हूं माफ ही माफ ही माफ ही मादम सॉरी मैडम थांक यहां तूने सब कुछ ओपन करकर दिया सर आपी ने कहा था जो भी करो ब्रॉडली वाइडली और ओपनली करो वह तो मन की बात के कारे में कहा था सॉरी सर आपकी आँखों में हवस की प्यास क्यों भाई मैं तो हसते वे देख रहा था वह तुझे हवस लगा यहां जो हुआ कि जतनी चाहिए कि चिंकी कि यह नहीं क्या कर रही हो है स्साहूथ है साथ में कहां से चिन नहीं कि चुछ कोन थे प्रिशर पीचिला नहीं ठीक है तुम्हारा नाम क्या है चित्रा घोशाल बनो यह मैं भी चाहता हूं लेकिन इस तरह किसे से भी बात करते घूमगी तो गला और भी खराब हो जाएगा अभी चावे दक्तर जी से बात हुई थी उन्होंने रहमान जी को बता दिया है दूर तयार है तुम तयार ह करेगा रख दिया क्या हां सर दुबारा कॉल मत करना हमारी बात ना सुनने की ठान लिया उसने ज्यादा बोलो गये तो कहेंगे कि केंद्र ने ये फैसला लिया था इसलिए मेरी बाद अब सॉरी सर बेटा ज़रा बाहर जाओ ओकी सर थैंक्यू सर कहीं आखिन लड़ी जाए पाटी इस लड़के के जैसी होनी चाहिए छोटी सी ही गलती थी लेकिन उसे विसाफ कर गया और एक तुम लोग हो हैं ऐसे कई लोगों को मौका देकर उनकी जिन्दगी बना कर हम तो बस आगे निकलते चले जाते हैं तुम लोग कभी आगे नहीं निकलोगे तुम्हारे यहां टैलेंट होता तो बाहर की लड़किया तुम्हारे हां आकर हीरोइन को बन जाती ऐसा मत बोलिए सर हमारे यहां के शेरों में भी हमारी लोग हेभी और एटीग काम तो हमारी तरफ कान नकिन काम तो हमारी स्टेट में करता है न वह बात इंप्ऊर्टंट है ठीक है जाने दीजिए न अल इंडियनस लेकर एसाई बना कमांडर के सौ दिन कैम करके गन हासिल की है छुए गर सर मुबन रख तो कोड़ी का चाय भीचने वाला बेवकूफ तेरा चेहरा देखके ही घीना रही है मुझे तो फुल्टी आ रही है क्यों सर क्यों सर सौप नेवले को क्यों पसंद नहीं करता इसका जव अगर मैंने कुछ गल्दी किये तो माफ की घीनाती है तेरा चेहरा देखते एक घीनाती है तुझा तु इस तरफ सर्विस के लिए मत आना अपने मैनेजर को भेज यहां ठीक है सर बेटा जरा इसमें डाल डाल दो नहीं मुझे यहां काम करने से मना किया गया है डाल नहीं डालने का ओडर तुम्हारे पास दिल्ली से आया है क्या किसने मना किया जी सर मैं नहीं आओ पेंट्री मैनेजर ही आकर सर्विस करेगा सर ने बुला कौन है बेटा वो बाहर खड़ ज़रा बुलाओ उसे सर बुला रहे हैं सर सर आयो सर आप यहां कर बैठिये मैं वहां गन पकड़ कर खड़ा हो जाता हूँ क्यों भाई मेरे लिए डाल कॉन लाएगा क्या ये भी डिसाइड नहीं कर सकता पैंट्री मेनेजर को मैंने ही कहा था कि वह इसे भेजे और तुम हो कि पैंट्री मेनेजर को ही यहां आने के लिए कह रहे हो दोनों मिलकर खाने में जहर मिला कर मुझे मारने का प्लान कर रहे हो क्या क्यों जी तुम्हें शक नहीं हो रहा है हो रहा है सर सर आपको शक करने के कोई ज़रूत नहीं है मैं खाना खाकर चेक करता हूँ फिर आप खाईएगा तो आपके कहने का मतलब है कि अब मैं आपका जूठा खाऊँ खिस बात की गर्मी है तुम्हा मुझे लगता है कि तुमने ये सोच कर रखा है कि जो मच्छी मटन मिनिस्टर के लिए आएगा वो तुम खाऊगे सर मैंने उस एंगल से नहीं बोला सर अरे भई तो इस एंगल से बोलो कुछ तो बोलो तुम्हारा चेरा देखते ही मुझे घिन आती है दिमाग खराब हो रहा है ऐसे लोगों को भरती कैसे कर लेते हैं एकदम जाहिल लग रहा है चलो बाहर निकलो एए उस बच्चे को क्यों घूर रहे हो जाओ आजकल तो वाच्मेन भी हमारी इज़त नहीं करता बेटा तुम ज़रा दस मिनट बाद आना ठीक है सर आताओ सर तुने मुझे फसाया ना नहीं सर शब देख बीच की तरह होता है सर हम अच्छा बोएंगे तो अच्छा होगेगा और बुरा बोएंगे तो पर आपको इतने जल्दे फल मिलेगा ये नहीं सोचा था मैं तयार हूँ सर जब हमें सब पसंद आएंगे आपकों कि तो ही हम सबको पसंद आएंगे ना चलो चलो लेकिये फसंद आया ना बेकार की बाता में टाइम वेस करेंड़ है चलो यहां से हाँ चलते हैं कि ये ट्रैनिंग के दौरान हमारे बेच के दो आदमी में सो गये लेकिन हकिकत में वो मिस नहीं हुए क्या का इसने मुझे भी समझ में नहीं आया दर्वाज बन कर लेते हैं और एक लास दूर पियोगी नहीं नहीं काफी है थ्रोट ओपन हो गया अब देखने कैसे गाव है अच्छा यह कैसे आज थी हिचकी किसे आई बुजुर्ब को यहां बहुत से बुजुर्ग हैं एक साथ मत भीजों एक एक करके भीजिए गया मेरे चार वजे के स्नाइक टाइम पर आने से पहले तुम्हें कुछ गाना नहीं है कसम खाओ बस एक बार वादा करो कि मैं आता हूँ कि वह कमीना ऐसी बोलता रहता है चोड़ना क्यों रहे होगी की चाह्ता पर इस के बहुत कालिया दी अरुलिटा सुटा बोलने लगा अधिक का भी नहीं है और इसने मुझे काम छोड कर जाने के लिए कहा ठीक है पहले रोना बंद का आजकल उसके अरकते पागलों जैसे हो गई है पागल जैसी नहीं चल उसको पागली बना दो पोड़े दूसी काम करके ज सेलसमें सेथे जा स है मेरी नेजर में नहीं है तो सब किसी को मार डालूंगा मैं मतलब उसमर्ठ केस में पेराती है जुम्हिक्षार कौनकर कान बोल रहा है कान जोडबेब से सुंङम से इस तरह बात कर रहा है। छोड़कर कर तू क्यों मृडर केस पंपोल लेवन कैस को अ मैं तेन कॉलिंग क्या है सर यह अरेस्ट सिंगम नाम का कुई बात कर रहा है तुझे भी सुनाई दिया ना मुझे भी सुनाई दिया था क्रॉस टॉप हो गया था कौर ट्रेस कर लिया सर गाड़ी जहसी से नाकपुर जा रहे है अक्यूज नेम चंदरकान सर क्या चंदरकान अक्यूज सर दही चावल और बिंडी की सबजी बेचने वाला एक सीधा साथा इंसानु सर तुझे तुरंद अरेस्ट करो और थार्ड डिग्री पनिश्मेंट स्टार्ट कर दो तर्ड डिग्री पनिश्मेंट क्या है सर मेरी बात आप क्यू ने समझ रहे हैं सर मुझे टाइम बाउम रख दो पर उसके लिए उस चंद्रकान ने मना कर दिया था उस चंद्रकान के सिर पर बंदुक रहकर गोली मा दो मुझे क्यों यूज कर रहे है सर माइक ने कॉलिंग हाँ यार मेरे साथ बी ऐसी बाते हो रही है कोई टेररिस्ट है जो तोड़ी तेर्म ने मैं क्यों डरने लगा है मैं क्यों डरने लगा यह लोग रखेंगे मेरे पास भी दिमाग है मैं खुद ही बाउम रखूंगा मतलब बाउम रखेगा मर्डर केस प्लस बाउम केस है 407 यह सर इसके लिए तुरंच शूटेट साइट का ओडर दे दो साथ मैं टीवी और पेपर मार कर शरीर में छोटे-छोटे शित कर देंगे खान वसीम खान सर मैं दस लोगों को काम पर रखकर उनको डरा दमका किसी तरह अपनी गाड़ी चला रहा हूं आपको समझाओं कि तो आप कौन सा गाना सुनना चाहेंगे सुमीत पटेल जी ग्रीन एफेम मुझे कभी खुश सब कुछ करता है इंस्पेक्टर लगता है यह दाओद के कॉंटक्ट में ज़रूर होगा अब तुझे भी टीम में भारती कर रहे हैं तुझे अपनी जान देने के लिए तयार हो जाब क्या है मैं तुम पर चिलाया इसलिए टॉचर कर रहे हूं मुझे सर मैंने तुम से क्या मंगाए था वेजड़ाइस सर आपने वेजड़ाइस ही मंगा था तुम्हारा मतलों मैं जूट बोल रहा हूं तो पहर में मुझे खाना घाते वे देखा था न अभी फिर मुझे तो मेरे लिए ही काम करने आया है ना गौवर्मेंट के लिए इसको बाहर जाने को बोलो बाहर जाओ जाओ मार दिया यार उसको ट्रेन थी इसलिए चोड़ दिया वरना मार ही डालता मैं उसको एक लड़की की वज़े से किसी लफड़े में मत पड़ना तड़ा के बाद वो अपने रास्ते तू अपने रास्ते इसा किस ने बोला तुझे अब वही सब कुछ है मेरे लिए मतलब तु सच में प्यार करता है कि दोस्तों देवराज सराज रिटायर हो रहे हैं यह फिर चालू हो गई उसलिए हम लोगों ने यहां पर उनका विदाई समारो रखा है बढ़ायों सब्सक्राइब जब तक उसकी आवाज नहीं सुनी थी अब उसकी आवाज सुनी उना रहा नहीं जा रहा है अब मुझे भी रहा है जाता है यार मार खाएगा तु लेकिन एक बात तो है तेरी वाली एक तरह से मेरी बहने जैसी है औरlace हम दॉनों कहीं टेलेंट किसी को नजर निया था भाई वेटा तुमें पता नहीं है अपनी कि याओकार जाने बिना किसी से प्यार नहीं करना चाहिए सुन प्यार के बारे में बोल रहा है जो सब्सक्राइब निकल शोर नहीं कि थो पिछले 35 सालों से इस रेल से जुड़ा हुआ हुआ तो थोड़ा अजीब लग रहा पर चले गा आगे तुम लोग के साथ रहूँगा मेरी नोकरी चाहिए मेरा पैसा चाहिये पर मेरी मां के साथ कbor तुम जाओ कि ना मा के साथ एजजेस्स करोगी बस हमेशा मेरे सर पर पैठ कर जगडा और भी कि त्यमागक खराब करके रख जाओ पॉप आप देड़ी अब बोलना बेटी दवाया खाली ना आपने बोली एक नी बार बोलना परता है आपको अब अब अभी खाए अब अब तू अब तू नाप मत ठीक है पापाईज ऑन डुटी अम्में फोन काडता हूं बात तहीं कर पाऊंगा हां बाई बेटी बाई बे में नमबर वन वन जीरो वन फाइव गार्ट सिंगल क्लियर करो प्रसीड ओके प्यार करके देख तब तुझे पता चलेगा उसका दर्द क्या होता है Herr ओगया न पानी अब समझाया प्यार का दर्द क्या होता है इस लिए दूसरों का प्यार खेल समझने पर खुद आ खत्म हो जाता है आपने जो कियी नंक्यू सर मुखी 1 मिनट मुझे अपनी अवकात समझ में आ गई है या है शही सा नहीं पटने वाली अलिस्ट खी मां को अगर उसकी मां रही Interval पटा दे तो solicja हो जाएगा जाएगा मुझसे तर्fect की तोई होगा है प्रण वह स्थन मुझसे उमर हो गई है तो हिसाब से बात करना चाहिए दोसरों के बारे में इस तरह बात करता है वो तक भाग रहा है इतनी रात को आंक में चॉली खेल रहा है जोड़ा मांकी अर्ड़ा बोला ना मैंने खा लिया है मुझे पता है तुने नहीं खाया होगा खब खायका बेटा हमेशाय साही करता है तो थीक है कानुगा फोन अखो ठीक है चल्दी खाले हा यह लोग भी इंसान को पागल बना देंगे अज़ पागल बना देंगे अज़ीव है अबल यल्लो डाला हुआ है अटेंशन पर कॉशन बोल रहे हो क्या हो गया तुम्हें अकल लिए तुझे वोन रख कब से देख रहा हो तुम काफी अज़ीब से लग रहे हो आज सॉरी सर फेमिली प्राव्ब्लम क्या फेमिली है हम पर भरोसा रखे पीछे इतने लोग चल रहे है रेस्पॉंसिबिलिटी नहीं है ट्रेन में चर्दे फोन आफ कर देना चाहिए पता नहीं क्या सॉरी सर अभी आफ कर जल्दी करो आफ धर्द हो रहा है किया क्या हे खाने के लिए कुछ करम मेलेगा मैडम ने पूच आप है का जा रही हो है कि का रहा है मैं पूचकरा अन्धी ट्रेंणिग में हो ना मुकी जो कहा है उस भूढी के चक्कर में तो मेरा यह हाल हो गया है वो मुझे मारने के बाला नहीं मुखी कुमार वहाँ होगा उसको मत बोला कि मैं यहाँ हूँ इसकी माँ इतना लगा है नहीं तुम जाओ यह जाकर उसे मत बोल देना पता नहीं मैं भी क्यों बग बग किया जा रहा हुं सर क्या है रहे यह लड़की क्या पूछ रही थी मैं तुम सब को कमारने वाला हूँ यह पूछ रही थी तो आपने क्या बोला उसे मैं ने बोला कि मैं तुम सब को एक साथ उडाने के लिए स्टेंड में बंब लगाने वाला हूँ मुखी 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 यह तरकी यहीं पर है ऐसा कुछ नहीं है फिर गाना है क्या वो भी नहीं अच्छा तुम्हें देखना का मन किया तो आगए मेरा मनाज बहुत खुश है एक गाना गाओं अभी कहा था मन में बहुत खुशी है तो फिर गाना क्यों अरे यार जब अच्छी मेरा मूड करेगा तो गाओंगी ना क्या मूड गाने का ओ क्या हुआ क्या है यहां भी थोड़े बुजुर्ग लोग तो है वो सो रहे हो गी ना तो तकलीफ होगी इसलिए अगर बिना डिस्टॉबंस के गाना रिकॉर्ड करना है तब तो ट्रेन की छट पर जाना हो म decision की भाल। तो क्या रिसा जाय्व की फिति करें एाल्ग है एाल्ग है यहँिए वक्या कि जाने मूड कररूौ, क्या जाल। सक्सिए उत भुपजा एक्या हुई ने सब्जी कर ब कर दो कर दो कर दो कर दो नंकमास्तर क्या हुआ तुम्हे कुछ नहीं कुछ नहीं बोलो दवाई तो खाली नहीं कुछ तो कुछ यह मार दूगा मुखी कि अब देखिग और कितना अच्छा गां कि मुखी चलो इसे चलते मुखी और लग रहा है मुखी और लग रहा है मुखी चलो यहां से चलते हैं तेरे चाय का डबबा कितने का टीकेन होगी आट सो नौश रूपे की दे दे मुझे तो फिर क्यों दिया मसाक मत कर मेरी गन दे दे मुझे गन वो तो तेरी नौकरी है ना गई क्या देख मसाक मत कर बड़ी प्राबलम हो जाएगे फुली लॉड लोडेड मतलब उस बंदूक में गोलियां भरी हैं क्या मतलब कोई भी निकाल कर किसी को भी ठोकेगा तो नाम तेरा ही आएगा अरे अपनी चीजे तो ठीक से संभाल नहीं सकता है तो यह काम करने का मतलब भी क्या है तेरा अब यार इतना बुरा भला तुने मुझे कह दिय अब क्या बोलना चाहिए ठुझे दे देना तब क्या बोला था तुन दोनों को कोली मार देगा क्या बोला था यह에 मार के यह थेठोंगा मार के पेकएगा कि एस इस पर हाथ उड़ाता है गल्टी हो गई अब दे दे सौरी बॉल प्रवार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार तुझे कोई पसंद क्यों नहीं करता है तो गण वापस नहीं कि निया न ग1 अगड़と思 नहीं कि अ दोनों एक ही जगह क्या है नो मेरी म्राइट करने चाहिए और तुम हो कि उसके साथ मिलकर मुझे इस तरह से ये जेगह से इनसानियत में अच्छे एंसे इंसान होते हैं साउत और नौर्थ कुछ नहीं होता तुमें फुर को इमसान हो मुखी प्लिज मुखी छलते हैं में अच्छे लेगं थैख अच्छे लोग मतलब बुरे लोग मतलब को यह बुरह Hmm कुल मिलाकर रसा जोड फ्रॉड हो यह भी ना चिक चिक कर रहा है यार मुखी मैं तुछ सेता रिक्वेस्ट कर रहा हूं ठीक है दे देता हूं एक घंडे के बाद आकर ले लेना यह तरडा में उतर जाएगी उसके बाद दूगा गन आने के बाद तो फिर से शुरू हो गया अरे यार इतना बोल रहा हूं तो भी समझ में नहीं आ रहा है जल्द बाजी मत करो यार रिकॉर्डिंग के लिए उपर जा रहे हैं कोई आया तो कहना हम उपर हैं और अचानल माजी आ गई तो माजी आ गई तो क्या मैडम जी पैंट्रे से कुछ लेने गई है ऐसा बोल दे अब है अभी कम नहीं हुआ है चलो ना मुझी आ तो अब भाप रे मुझे तो लगता है मेरे सिंगर बने से पहले तो मुझे माटा रोगे तुम सिंगर बनने के बाद सभी को मारने जो वाली हो क्या कुछ नहीं तुम आ जाओ अरे मुखी मेरा हाथ पर रोगो अरे चारो मत हाथ दो अपना कुछ में है ही उचे सुर में क्यों गा रही हो मेरे दोस्ने एक आरे जी काय था यह था किया हुआ उसका आंतिम संस्कार भी जल्दी प्यार को अंधा किसने बना दिया बहरा होता तो अच्छा होता सर एसम गॉड आप यह क्या कहां से आ रही है तो और उपर क्या करने गई थी इसके साथ मैं मुखी के साथ रूमांस ना क्यों रहे मुखी यह क्या चल रहा है इसलिए तू अदर आगे पीछे घुम रहा था ना सुबह की चाय तो तुने अभी तक हमें दी नहीं और इसके साथ ऊपर छहत पर घुम रहा था हम गाना रिकॉर्ड कर रहे थे तो नाच कर भी दिखाया होगा मैं सिर्फ गाना रिकॉर्ड करने गए थी वह तो रिकॉर्डिंग चल रहे थी मुझे एक अच्छी सिंगर बनने ह अच्छा गोशार बनेगी कभी आवा सुनिए अपनी कदे जैसी गाती है सिंगर बनेगी हलो सर्कारी दामाद को बुला कर लाओ क्यो भाई लेफ्ट में काया जारी कॉशन नहीं दे सकते थे क्या आप सिराइट में दिखेंगे लेफ्ट में नहीं देख सकते हम तोनों एक ह तुमने पी रखी है क्या किसने पीए तुम्हारे पीने के विजए से ना तुमने सिगनल देखा ना कॉशन बोला देखो क्या हो गया ये इर्रिस्पांसिबल एडियेट तम ही से बात कीजिए आगे सर गुट मॉनिंग सर अ कर्मेंट ओफीसर बाथरूम के पास आ करके सोया था तु मेरी क्या रक्षा करेगा ये इस लड़की को एसे मार क्यू रहा है ये जावे दक्तर को तुम जानते हो ये कहकर तुमने इसे बेवकू बनाया क्यू बेवकू बनाया नादान है ये अभी तक दुनिया नहीं देख मेरी गने, मुखी मैंने तुमने जूट बोला कि तुम जावे दक्तर कानते हो जूट जूट इंगा मामा कि मैंने खोन में था था सार्फों कर ले होंगे कारो बोला तू जा यहां से क्या हुआ कोई प्राब्लम में क्या चाह जा जा जावे दक्तर शर मैं मुक्ऺण बोल रहा हूं मुक्य साथ मैं जावे दक्तर आप अभी वी उसी लड़की के साथ है मैं समझ सकता हूं उस लड़की का गाना आपने मुखी मैं अभी रहमान जी के साथ ही हूँ सरोजा की आवास सुनने के लिए हम बेताब हो रहे हैं जल्दी सी उसकी रिकॉर्डिंग वाट्सेप कर दो मुखी मैंने जैसा बोला था सब ऐसा ही चल रहा है ना बोल क्यों नहीं रहो फोन सरोजा को दो मैं बात करता हूं से कर हैं यह उनका नाम भी अपनी जुबान पर ले इस लायक नहीं है और तुम इनके साथ अपना समय बर्बाद कर रही हो तुम भूल गई कि तुम्हारा बाप अभी इलाज के बिना मर गया तुम्हारा ये सब नाटक नोटक के यहाँ पर नहीं चलेगा शर्मानी चाहिए त तुम्हें मैंने इतनी मिननत करके हाथ पर जोड़कर तुम्हें इन मैडम गया काम दिलवाया और तुम हो की सिंगर बनने के सपले देख रही हो याद है ने खर्चा चलाने के लिए तुम्हारी आवास कैसी है जैसे किसी गधे को लात मार दी गई हो गाईका बनेगी है सु तो चुप-चाप से माजी के हाथ पर दबाने का काम करती रहा या फिर अगर चाहे तो इसके सा जाकर बरबाद हो जा और अगर यह दोनों ना कर सके तो कूट कर मर जा अपनी बहुर बहन को भी सड़क पर ले आओ पता नहीं क्यों मैं इसे लेकर आया सरोजा मैंने तुम पर भरोसा किया था क्यों मुझे दोका दिया क्यों हाँ मैंने दोका दिया क्यों तुम्हें पाने के लिए उसके लिए तुम्हें ही नहीं इस दुनिया को दोका दे सकता हूं मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूं और कुछ नहीं साथ रहने का मतलब ज अब रह लो मुझे मारने वाला खाली हाथ भी आ सकता है गन की क्या जरूरत है अगर ऐसा हो जाए तो अच्छा ही है कम से कम यह खबर तो फैल जाएगी कि मंत्री जी नेक्स लाइट द्वारा मारे गए अब नेक्स लाइट की मंत्री जी से क्या दुश्मनी थी पहले से थी य आप तो चाहते होगे कि मैं सच में गोली खाकर मर जाओं आपके लिए ओके तो मेरे लिए ओके सर तो सर्कारी तरीके सही देख में तुझे नौकरी से कैसे निकलवाता हूं जाओ बेटा सर्कार के लिए काम करते हो ना डॉन्ट प्लेटिशियंस जाओ सारी ची इससे तो देखकर ही मुझे खिन आती है तो फिर मैं गन नहीं दूना सूचती है मैं तेरे हाँ जोड़ता हूं मुखी प्लीज मुखे मेरी गन देते मुखी प्लीज मुखी यह काम थोड़ा बुरा ज़रूर लगेगा तक बताना नहीं है यह सब बेना जाने यह आ गया तोड़िये ना यह सब बाते बाद में करेंगे सरुजा अरे भाई तुम थोड़ा समलकर रहना वो तुम्हें डीमते हुए गया है सरुजा सुरो दो सर वो गन इसे तड़ा उतर जाने दो उसके बाद दे दूगा मुझे नहीं चाहिए सर अब तो मिल गई है ना वो लड़की मरने चारी है हम अपनी परेशनी बात में सल्टा लेंगे उसकी मौत तो मेरे हाथों ही लिखी है यह काम जरब बुरा तो लगेगा लेकिन तेरी जगह उसका काम मैं करूँगा तुम ही जही रहा है उसे मारने तो बात तुससे बात कर रहे हैं गलती इस आदमी की है और सारा इलजा मेरे सर पर मढ़ रहा है एक सीनर से ऐसे बात कि जाती है मैंड और वर्ड्स सारी सर मेज होती तो इतनी परिशानी होती यह मेरी लास्ट ड्राइव है मैं अपनी सर्विस बिना किसी दाक के कंप्लीट करना चाहता हूं अगर य प्रेन आगे बढ़ाई है सर प्लीज ब्रेक करनेक्टिविटी को चेक करने के लिए बोलो अपनी मर्जी से काडवन में कैसे बैठा दोगे मुझे पता है कहां बैठना है अरे पहले आपना काम तो कीजिए तुम पहले जाकर अपना काम करो तो मर्जा मैं तेरा गुलाम नह नहीं होगा उनके तरह नहीं हूँ क्या करेगा तु हाँ जवान है तो क्या मारेगा मुझे था है कि अ आब कि हुआ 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 है एंळुआ है हलो हलो सर मैं टेर नमबर 11015 का गाड़ बोल रहा हुँ सर बोलिये सर ट्रेन बिना गाड़ और एल प के जा रही है रही है एल्प को कॉंटेट करगे ट्रेन रोकने के बोलिये सर है एल्प 11015 कम आन लाइन हलो सुनाई देराए क्या LP11015 चुनाय बमलाई किया विस दॉप तॉप लाय खेओ पिक अलाई लो LP11015 LP एड़्भाद मिस्च्टीज़ लुप दॉप घठेट etwa ुझी का मिस्टव थैठी LP11015 LP एड़्भाद Mिस राय टॉप तॉप झुप लुप अलाई प्रदो देई प्रें मैं वन्हाथ इन एफ ड़ ये अर्वाज्टा और हो जार रेकि अटी कि अच्टों के अच्ट अच्ट कर दो में प्रवाप प्रावाद नहां बार है से ताइम तो होगया है टेशन भी आने वाला है लेकिन गाड़े के स्पीड कम नहीं हो रही है यावास किसी हुरी एक मिने टावलों हालो हालो क्यों, मास्टर कुछ जादा ही तेज नहीं चल रहा हूँ हेलो मैं कुछ पूछ रहा हूँ हाह चल रही है वो तो हमेशा ही चल रही है है सब महला नटाल जो भी इस पार दावा जो भी निकाल चल निकाल जल चल को दिए वसब्ट मैं शब्र का टॉप रहे पिजट अंग एडरा ये वह भाई फोर है हां है चला अर आ पार बाहर ना परेंज घू परतड़ा छाल लोगने डिशल न चला चल चल कई अधा गुली बार दो कि आख़ी यह यह अरे ट्रेंट यह नहीं रूप रही है वह शुट्चा पैट चुट्चा पैट मुर्खा उझे देज़े आवे जाद़ अज़े यह घर चाहिए जारी आज़े आजे पिला पच्छा ब्रोट अट्रें नॉबर वन वन जिरो वन फाइट से एक्सप्रेस आउट अपकंट्रोल शर्रेंवाने रुकित सार्ट शिगनल पासिट उन सार्ट अधर उडूर लूप लाइन में मालगाड़ीं को सिगनल नहीं दिया ना भी तक नहीं दिया सर क्यों सर इसे एक्सप्रेस वन वन जिरो वन फाइफ आउट अफ कंट्रोल है गुरूर से बिना रुके निकल कई है अच्छा इसलिए मेन लाइन को सेट करके बहाद डेंजर के साइन लगाई है सर टेंड यहां बिना रुके जा रही है सर वो अडूर में भी रुकी जिए सर अरे हाँ हाँ आप लोग शांत रहें नहीं बाज कराऊ कोशिश कराऊ बाज करेंगे चुप रहें हलो मेरी आवाज आ रही है सारे स्टेशनों पे जो ट्रेने खड़ी होई है सर टेशनों पे लूप लाइन पे रेगुलेट कीजे मैल लाइन पर पॉइंट सेट करके डिसे एकस्प्रेस को रास्ता दीजे गाड या एलपी को किसे ने कॉन्टाक दिया सर डीचे एक्सप्रेस के गाड की बाचीत गुडू स्टेशन के स्टेशन मारसे से हो चुकी थी क्या बात हुआ गुडू स्टेशन के पास सुबह जब ट्रेन आ रही थी तो कुछ गाए उससे टकरा गई थी इसलिए ट्रेन रुकी भी थी वहाँ एलपी और एलपी की बीच फोड़ी वाद बैस भी हुई थी उसके बाद एलपी और गार्ड ने ट्रेन मिस कर दी थी अब एलपी भी फोन ने उठा रहा है सर हम बहुत कोशिश कर चुगे इसलिए लोको है तो क्या हुआ विजलिंज कंट्रोल डिवाइस तो है ना हर साथ सेकेंड पर अगर होड नहीं दिया या कोई ऑप्रेशन नहीं हुआ तो ट्रेन आटोमेटिकली रुख जाती है इस नाटो मौडिफाइड लोको से साथं में लेवल क्रॉसिंग को शटडन कर दो अब क्रोसिंग को अलाव करो और सात्रम हर स्केंड पास के आसके लोकल पलिस टेशन पॉर स्वर स्वेकों कर दो एक सब्सक्शन को इन हैस हमिटा यांशन, सब रहें हैंせて यशर गिए किसी Bi सार खुदूर से पहले एक एक्सिडेंट हुआ था अरे हाँ वो इंफोर्मेशन मिल चुकी है एल्पी देवराज से कॉंटेक्ट किया आपने अच्छा लेकिन एमर्जेंसी लाइन को खीचा क्या है हम कई बार चेन खीच की देख चुके है तो फिर प्रॉब्लम आखिर कहा हो इसके बाद ब्रेक कनेक्टिविटी चेक नहीं की एक्सिडेंट के बाद ट्रेन चलाने से पहले एल्पी और गार्ड ने प्रेशर चेक नहीं किया अगर चेक किया होता तो चेन खीचने पर फ्रेन रुख जाती आप जो कहरें वह सही है पर अब हम लोग क्या करें सर्थ इस कन्फरम सर्थ एलर्ट कन्फरम सर्थ सर लगता है बर्थ कन्फरम हो गई है क्या का बर्थ कन्फरम हो गई है ना देखते हैं उपर के लोग बहुत टाइम लगा रहे हैं सर हां लगा तो रहे हैं क्या सर टाइम लग रहा है चेन्ने आने तक कन्फरम हो जाएगा ना सर तेरी तो कन्फरम हो जाएगी। क्या कह सर? वो ये, चन्ने आने इस पहले कन्फरम हो जाएगी। देखिये ने सर, अगर थोड़ा जल्दी हो जाए तो… काफी जल्दी है तुझे, तु जल्दी ही पहुचेगा। जब गायों से टककर होई होगी, तो उनकी सिंग में फसकर वाल प्रूट गये होंगे। और इन लोगों ने चेक किया बगर ट्रेन चालू कर दी होगी। और वही जब गरबर हो गई। आपकी बात बिना ड्राइवर के ट्रेन पर लागो हो सकती है, सरूर लेकिन इस ट्रेन में ड्राइवर है और उसके पास सेफ्टी वाल भी है। प्रेशर रिलीस करेंगे तो आटोमेटिकली ट्रेन रुख जाहेगी। लेकिन वह ऐसा नहीं कर रहे है तो वहाँ कुछ गरबर है सरूरू कर देते हैं। सैर यह लोग सिर बात करेंगे या ट्रेन रुखवाएंगे भी। तुम्हें तो पता है ना कि सरकार बिना बाचीत कि यह कोई फैसला नहीं लेती है। बी सीरियस। होना ही पड़ेगा। हमने रपीएफ वाले को गोली मारी है तो परिशानों को थोड़ी देर में वह ट्रेन जरूर रोकेंगे। ट्रेन के छट पर चले जाने में ही हमारी भालाई है। माय आपको अमारी आवाज आ रही है। जी हम अभी हम टाजर रेवे स्टेशन पर खड़े हुए हैं। थोड़ी देर पहले यहां रुखने वाली डीसी एक्स्प्रेस बिना रुखे ही निकल गई है। उन्हें अगवा करने के यही अथिकवादियों ने इस काम को अंजाह दिया है, ऐसा सुनने में आ रहा है। और आपको बता है। मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। जब वो नौजवान थे, तब हिंदी भाशा को प्राथमिकता देने के लिए उन्होंने कुछ आंदोलन भी किये। ए भगवान, कहीं उन्हें मेरे पिछली राज भी न कोल दे। ए आदी, आदी, वहाँ इंजित के पास एक रंकी है, उससे जून करो। ब्रेकिंग न्यूज अभी मिली सुचना के अनुसार दिली से चेने जाने वाली डी-सी एक्सप्रेस एक महिला आतंकवादी के निर्देशों पर अगवाह की गई है। ट्रेन की छट पर छे आतंकवादी दिखाई दे रहे हैं। ट्रेन के अंदर और कितने आतंकवादी हैं ये अब तक पता नहीं चला है। इस तरह के अतंकवादी घटनाओं पर अगर आप ध्यान दें तो ये लगातारी ऐसी घटनाए चल रही है। इसका मुख्य कारण क्या हो सकता है। इसे रोका जा सकता है या फिर नहीं। इस विशय पर चर्चा करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ कई लोग मौजूद हैं। तीवी पर जो लड़की दिख रही है उसे देखकर ऐसा लगता है कि वो मेंटली डिस्टरब्ड है। वो लड़की जिस तरह बैठी है उसकी पोजीशन और जिस तरह वो उस रोड को पकड़कर बैठी है उसका जेस्चर और उसके चेहरे पर टेंशन को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है उसे सेक्यूरेटी चाहिए मेरे हिसाब से तो वो लड़की आतंकवादी नहीं होनी चाहिए मुझे तो वो मेंटली अफेक्टेड लड़की दिख रही है जहां सारे लोग उस लड़की के आतंकवादी होने की बात पर फोकस कर रहे है वही डॉक्टर एडवर्ड का मानना है कि वो लड़की आतंकवादी नहीं बलकि एक मान से क्रोगी हो सकती है ये तो वही अद़की है इसे आतंकवादी क्यों कहें है अब अंदर वाली ये बात जानते हैं बार वालों को क्या पता होगा अरे ये बात बुखी को पता चल गय hोगी न हाँ याद ईे जल्दी फोन लगा रिंग जा रही हैना क्या हुआ रिंग जा रही है ना देखा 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 मुझे लगता है उसे ढूने गया है फोन नहीं उठा रहे हैं सर मैं हैटक्वाइटर में पहुँच गया हूँ डियर्म से बात करके आपको अपडेट करता हूँ शो सर मारे गए आर्पी अफ सब इंस्पेक्टर जीन का नाम वेनु था अपने अन्य साथियों के साथ उस वंप ट्रेन में मौझूद थे आप सबको अच्छी तरह पता होगा क्या हो रहा है बुद मुझे डीसी एक्स्प्रेस की सारी डिटेल्स चाहिए सारे पैसंजर्स की कटिट मेक इट फास्ट क्लियर हाँ जैक दे देंगे सर स्वामी नाथान कहिए सार जैक वो ट्रेन आज ही रोखने है रोग देंगा सर अब यह लोग कहां से अंदर घुस गए अब से ये शिर्ट नाम का ही कंट्रोल रूम है टूटल कंट्रोल तूनके अग में सलागे हमार किलोमेटर की स्पीड से आ रहे तुम यहां खेल रहे हो मैं तुम्हें खेलने वाले कपड़े में दिख रहा हूं राजनेता हूं मैं अभी यह मुद्दा छोड़ दो इसाब बाद में देख लेंगे या फिर दूसरे ट्रैक पर चले जाओ दूसरे ट्रैक पर जाने के रहे मंतरी जी ट्रैन लेके जाने को बोलो है उठा क्यों राहे है इक आतंकवादी उसे चला रहा है वह साधार न आतंक वादी हो का हमारे निता जी महान आतंकवादी हमाहन हमसावादी है है छोड़ोड़ो चोड़ो STEPです आप महानना हो जाए इसलिए आपको भगाना चाह रहे हैं इनका कुछ नहीं होंगी इस तरह की घटनाएं होंगी तो यह अपने आप साफ हो जाएंगे इबज़कं होने के बाद काड़ी साफ करके लिए लगता है आपको देखके डर गई होगी हौन दिया भीना आरहे है जब तो बहुत स्पीड में लगती है आपकी पार्टी के केंद्री मंत्री श्री रंगराजन जी भी इस ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं उनके लिए ही ये ट्रेन अगवा की गई है इस बारे में आपकी और आपकी पार्टी की क्या रहे हैं बताईए सदाशिव जी मेरी 40 साल के नाजनीती मेरे मुझे एक ही दिन में हीरो बना दिल्कुल सा आप जैसे अच्छे नहता को तो 40 साल पहले हुआ कर लेना चाहिए था मूँ बंद रखो और फिर रंग राजन जी जो है इतनी बड़ी ऐसियत नहीं है वो अगे तो मेरा नाम होना शुरू ही हुआ है यह जानकर पूरा देश गम में डूबा हुआ है सिर्फ इतना ही नहीं प्रधान मंत्री ने भी सुबह शोख जाहिर किया दुख जाहिर किया है बस यही कहना चाता था मैं गदों को बोलने के लिए बैठ लेंगे तो ऐसा ही होगा ऐसे ही बोलोगी तो राजनी थी कैसे होगी एचे वन में सेंटरल मिनिस्टर बैठे हुए उनके साथ तो एनस जी कमांडों जरूर होंगे कांटेक्ट गेम ओकी सर्थ मिस्टर पंडे इस स्ट्रेन को बाहर से रोकने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है और कोई रास्ता नहीं है सर अगर यह गुट्छ ट्रेन होती तो रेद की बोरी की दिवार खड़ी करके हम उसे रोक सकते थे हैं या ट्रेक में स्किट सेट करके ट्रेन को ट्रेक से उतार सकते थे या फिर ट्रेन के रिटर्न में बॉफर से बॉफर टक्रा कर ट्रेन को टीरेल करवा सकते थे लेकिन उसमें इंसान है सर, यह सब तरीका ट्राइ करना ना मुमकिन है सर, इतना बड़ा रिस्क हम बिलकुल ने ले सकते सर, सेंट्रल मिनिस्टर के सेक्यूर्टी गार्ड नेतिन हलो नेतिन, आएम डी इजी सुल्तान यहर, सुनाई दिया रहा है, बताएए नेतिन हलो सुनौ ने, मिनिस्टर सेफ है ना, सर मिनिस्टर सेफ है नो प्रॉबलम सर, गूट एनिधिन एल्स, एइनेज़ी घ्ट्वाटर से अभी मेरी बात हुई थी सर, हैएदक्वाटर से फोन आ आटा, क्या बात हुई थी केप्टेन अर्विन, कनेक्ट हम इमीडियाट ली, ये पिल्कुल गलत प्लार्निंग है, ट्रेन के अंदर साथ सो पैयालेस पैसेंजर बैठे हुएं सर, वन रॉंग और सभी की जान खत्रे में होगी, निलु हम आपके संपर्ग में है, आप हमें जानकरी देते रहिए, इल बेट फॉर दे नेक्स्ट मुट। मैंने तुम पर भरोसा किया, क्यों मचे दोखा दिया तुमने, क्यों। वे, मैंने सोचा तेरी प्रेमिका मेरे हाथों से बच गई, इंजन पर बैठी है, तेरी प्रेमिका टिर्रिस्ट है क्या, ऐसा मैंने कहा रहा, सारे लोग कह रहे हैं, ये तो आज का हॉट नूज है, वही इस ट्रेन को अगवा करके ले जा रही है, पता है, मेरी ही एक मेरे हाथों से मारू, कोई बात नहीं, मेरे डिपार्टमेंट के हाथों से तो वह मारी ही जाए, इसी बात से खुश हो लूँगा मैं, हाँ, अब तक तो सिनाइपर टीम भी बहुच चुकी होगी, प्लेटिस ट्राइफल, M110, एक बार ट्रिगर दबाने से, पचास को चल नहीं कर देंगे, उसके खुण के चीटे आसपास फैल जाएंगे, जैसे मटन की दुकान पर होता है, उसके बाद तुझे बाहर निकाल दूँगा, उसके टुकुडों को बटोर कर, हस्ते रहना, हे, चल जा, इस वक्त मैं बहुत गुस्से में हो, कहीं मार ना डालू तुझे क्या, जल बाजी में कहीं तो अंदर मत चले आना, अगर आया तो मारा जाएगा, देखता हूं तुझे, आजा, अभी आया, तू मारेगा मेरे हाथों से, कर, दो में прок Should, look behind that, क्या, आपक ऴे देखते ओुझे, आओ में वक्तुझे तर यह सब्सके ही वो अबोर्षाई सेर्ट है तो और लोटे है... ते भालत अबोर अबोर्षाई यह रोद खुना रहालत प्टाई पाल भ्री को पंड़ी बन्री बन्रे बन्रे जुँटा हुआ! लाउड हुआ! आबड हुआ Zhong!! फटार horrific औरे Francisco K उय हो जख उख घए जज अग कर दो चुई कर दो फटनगा झाल! झाल! तुब जोग मुश्में को याझ एलकी जोगी लागा! हाँ! एह! जजए एए! से metricsANEा झाल personनेरा फני typical Beautiful कि डारी Спुझantes भूँख ON कि पुर्चक वरुफ को नु horizontal भाइ! बारे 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 पुर्चकु थέ oh वाइ! बारे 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 तो झाम जितन है! प्रोइब एहिए! झेला हैॉ सब्खितन! उतन! सब्खितन! कर दिए कर दो है कर दो कर दो … कर दो कर दो कर दो कर दो प्र Yak पाल राव! यह है वहाँ जया है अच्छ उप लो मेने तंपर भरो से किया दा क्यों मुझे दो का दिया क्यों झाल झाल आइए वहरी हो गई हो आप क्यो आए हो यहां तुमारे में यहां परों लेट जाओ गाना गाओ तुम्हेन अब यहां अब तुम्हें लेट जाओ सब्सक्राइब करा पक elsामाने को जब सब्सक्राइब का में लेट जाओ? एसी हालत में इसी वात ऐसे कीशेश्य वात में तुम्हें न। वह गोली मारने वाले हैं तुम्हाएंAm गोली मारे मुझे, मादो गोली भग्वान यह लो इसे मेरी आवाज तुम्हे रख़ो पकड़ो अठाकर बाद करो मुझे इसे मार रहे हो अठाकर बाद करो मेरी आवाज आ रही है यह जप्रो तुम्हें कॉली मानने बाले सर्डोरी मन चलना ना सर्डिंगे को पॉकी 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 तुम्हे को जुआ तो नहीं ना तुम्हेट वोकी टॉकी उठाओ, और मुझसे बाज कराओ, उठाओ समल कर जाना तुम्हें कुछ होगा तो नहीं न? और तुम्हें? तुम्हें के कुछ नहीं हुआ स्नाइपर्स ने आतंकवादी को शूट नहीं किया डीजल लोकों की दाहिनी तरफ की सेफटी ब्रेक स्विच पर निशाना था अगर उस पर बुलेट लग जाती तो स्विच वोन होकर डीजल टैंक के और सेफटी वाल को ओपेन कर देती, डीजल खत्म हो जाती और ट्रेन रुक जाती It would have been easier for us to start the negotiation That was our plan I can assure you Our snipers are one of the world's best वो चाहते तो आतंकवादी को single shot में मार गिराते Excuse me sir, फिर ब्रेक स्विच पर ठीक तरह से गोली मारना चाहिए था ना See, try to understand It was a fast moving train The target was very small उसके अलावा वो लड़की इधर उदर भाग रही थी That was a very big disturbance for us That's why Any more questions? वो शान्त हो जाए Hey, क्या हुआ? Sir What happened? वो चत्पर है, Sir वो चत्पर है, Sir वो चत्पर है, Sir वो ट्रेन वाले लड़का लड़की, Sir आपको तो पतार है, Sir नहीं मरें, Sir वो दोनों terrorist नहीं मरें कौन से terrorist वो ही, Sir वो मुखी कुमार वो पैंट्री में नहीं है, Sir वो पैंट्री में नहीं है, Sir वो पक्का टर्रीस्ट है देश्त्रोहिए, Sir वो हमें मार डालेगा, देखिएगा पहले हमें उसे मारना होगा उसे हमें कैसे भी मारना होगा, Sir Hey, Hello Please take care of you Come, let's go to the pantry Cool, cool, take care आप कहें तो छत पर जाकर उस आतकवादी पर अटेक करेंगा No, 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 no पहले एंट्री में कोई करेंगे, उसके बादी मूव करेंगे Come fast, Sir आप नहीं मारेंगे, मैं उसे मारना सरकार की तरफ से जो हमला किया गया है Hey, यह बकवास करने की जगा है क्या Sir, मुखी कुमार आपका असिस्टेंट है सारे चरनस बता रहे हैं कि वही मेन आतनकवादी है उसकी जो प्रेमी का है, वो ट्रेन अगुवा करके ले जा रही है और आप कैप्टान है इसलिए यह बात होता है, सारी साजी शाप कि ही है अरे यह कैसी साजी स्वाजिश की बात कर रहा है तो क्या हमारे Sir हिरोएन सब को जेल में डाल देंगे बिल्खल, हिरोएन को भी और क्या, दाउत के साथ जो भी हिरोएन लिंक में थी सब को अरेस किया था रहा ना वह सी तरह कि रहा आ धुर्भ में यही हरो इंग अरो नहीं तो क्या स्क्राइब करें صहें करने वाले को जिसने चाइप लाई थी मैटरी सफयां के थी शाइक रखने की जगे दी थी वह सब भी 20-20 ॥ साल की सजा भुगत रहें सर अगर उनकी यह हालत है तो आप तो पूरी ट्रेन को अगवा करके सारे लोगों को परवाने वाले हैं आपका क्या होगा सोच लिए तीस चालिस साल की जिने तो होगी यह विकेट तो अंदर ही कर जाएगा ने इतने सालों तक अंदर नहीं रखते बढ़े वाले दिन सुबा सुबा फासी देते हैं किसके बढ़े पर आपके बढ़े पर सर अंदरा नहीं रहा है सर तयार रहने को कह रहा हूँ वैसे भी थूड़ी देर में वो आपको अरिश्त तो करी लेंगे उसके बाद इंक्वारी केस इंवस्टिगेशन जीना तो यहां बोलेंगे बैठ जाएंगे चड़ी लेकिन आपके हालों सोचकर बहुत बुरा लग रहा है सर ना तो चड़ी पहनते हैं और ना ही लंगोल बानते हैं बर्फ पे नंगा लिटा कर चार पांच पुलीस वाले जब मारेंगे नों तो पता नहीं क्या-क्या निकलेगा प मास हेपकॉन उल्फा इन सब नामों से दुनिया को हिला रहा हूं सभी आतंगवादियों का साउथ इंडियन चीफ हूं मैं पता है तुझे अब तुझे डर लग रहा है ना मुझे डर आते हो तुम लोग है नाट्प में जो बॉक्स आय थे उन्हें राशन का समान समझाओ होगा ना वह सब टाइम बॉब्म सेट की हुए आड एक्स है सारे टेंड में फिक्स कर चुका हूं आदे घंटे में देखना एक एक कोश कैसे उड़ते हैं दो दो किलो मीटर का उड़ते दिखेंगे अगर उसके बाद भी तुम सब बच गये तो मेरे पास एक फिफ्टी से सब को एक बार में थार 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 इसलिग तिम सब खड़े हो गये थे ती नाट कर Joint मंत्री जी नमस्ते नमस्ते दर्शकों DC Express से केंदिय मंत्री शीर अगराज जी अभी हमारे साथ फोन पर मौजूद है हम उसे बात करने वाले हैं अरे मुझे फोन लगा कर वहां किस से बात कर रहे हो मंत्री जी, आतंखवादी जब आपको अगवा करेते उस समय का अनुभफ कैसा है? ऐसा लग रहा है, जैसे अगवा होने का नहीं. मुहबत का अनुभफ पोच रहा है. जी, सर, अच्छा ही था. थोड़ा बहुत कश्ट हुआ. मंत्री जी आतंकवादी जब आपसे आकर मिले तो उस समय उन्हों ने आपसे कोई रह समय बात भी की थी क्या वो बात हमें बताएंगे तो हमारे दर्शकों को सुनकर बड़ा अच्छा लगएगा ना तो मुझसे कोई मिलने आया और ना ही किसी ने मुझसे बात की मिलने कोई नहीं आया तो आप ही उन आतंकवादीयों को कुछ बोल दीजे ए गोपाल आतंकवादी मेरी बात मानेंगे बिल्कुल नहीं मानेंगे साथ तुम तो जानते ही हो देखिए आतंकवादीयों को मैं एक बात कह देना चाहता हूँ मेरे 40 साल की राजनेतिक जीवन में मेरे लिए सब कुछ जनता है इस ट्रेन में शायद कुछ 700 लोग होंगे उनके लिए मुझे जमानत के तौर पर रख लो किसी भी जनता की जान नहीं जानी चाहिए चाहो तो उसके बदले मेरी जान ले लो सच में जान देने वाली हैं सर् हमारे मंत्री जी की वीरता और त्याक का कोई और सबू चाहिए क्या वीरता और रंगराजन के पास अब चुब्बी करो एक बार क्या हुआ था कि पिछले साल आरे समाज वालों ने एक मीटिंग में ने भाशन देने के लिए बुलाया था कहीं से यह आवाज सुनाई देग केंद्रिय मंत्री को कायर बोल रहे हैं डरपोक बोल रहे हैं मैंने ऐसा कहा यह देखो सेर यह तो अपनी ही बात से इंकार कर रहे हैं मिस्टर पवन कुमार केंद्रिय मंत्री जी को आपने कायर और डरपोक कहा था मैंने कहा था जी बिल्कुल केंद्रिय मंत्री को कायर और और थोड़ी देर पहले इन्होंने कहा था, मैंने कभ कहा, क्यों भाईयो, मैंने ऐसा कुछ कहा था क्या, हाँ सर, आपने ऐसा कहा था सर, क्या आप भी इनकी बातों में आ गए, ज़रा सुनिए, इस तरह की बेहुदा बात, मैं अपने मूँसे बिल्कुल नहीं कर सकता हूर मै शिरिषा आगया, आपके पास वो लड़की कितने दिनों से काम करें अच्छिली यह आदमी लाय ता उस लड़की को यह यह आदमी है वो हलो वो लड़की तुम्हारे क्या लगती है वो मेरी बहुन की लड़की है क्या मैं सिस्टर संद हां डॉर्टर वो वा बताएंगे सर वो हम बताएंगे सर मैं भी बेकसूर हूँ सर है यह आदमी बहुत बदमाश है कि बेकसूर बिल्कुल नहीं हो सकता इस पर भरोसा मत कीजिए सर पता है साथ भी नहीं क्या कि पीछले चमैने में उससे किसी से संदेजनक बाते करते हुए या उससे किसी को बाते करते देखा क्या है इसकी असिस्टेंट मुखीकुमार को मैंने अक्सर बात करते हुए देखा यह वही उसे भगाकर लेगिया होगा आज सुबह ही मैंने उन दोनों को बात करते वे देखा था सर मुखी कुमार अहां सर इसादनी का सिस्टेंट को चार बजे होंगे सर यह आदमी उस अज़ा ले रहा है ऐसा कहा था ना कहा था चड़ो चड़ो सब चड़ो पसा रहा हो ना मुझे देखना तेरी शायरी सुनकर तेरी पत्ती किसी दूसरे के साथ बाग जाएगी और हाँ सर इस आदमी के असिस्टेंट और उस लड़की को ट्रेन की चछट से उतरते हुए मैंने साथे चार बजे उस लड़की को कुछ मैसेज दे कर भेजा जैसे तू भी मेरे साथ बैठा था पांच से साड़े च्छे तक उस लड़की के साथ चछट से नीचे उतरते हुए साड़े छे पर इन्होंने उन्हें देखा साथ बजे गाड़े गुडूर पर रुके बीना न बाड़े छे तक उन्हें लगाया तो स्टोरी राइटर्टर है यार बॉम कहां लगाए बॉम ये एक हो थानक्स फर इंफरमेशन यो आया थानक्यू स्रूर्श थैंक्यू सरूर्ण秤 यो चलों इंक्यू सर ऐसे हैं पूश नहीं बताएगा इसे पूछने पर तुनहीं बत आजे और दूम्हारे आदमी है कि मेरे हैं वेपेंज है उनके पास खोलोग यह तो पता च्लेगा ना जाओ जाकर खोलो या तुम लोग में इन कहलोगा खुल, मुझे चुट तुम लग तुम लग जूब रहें और मुझे खुल लेंगे लिकार अब मुझे खुल रहा हूँ अबहोब खोल एगा और हमारे गहने पैसे सब लेगे धे जी आजिए भूढ़ ते टीव हमारे पैसे के लेकर चले गए जिए अब मारे पैसे जिए ली चल रही है सब लूट है जे देख्टी बंट किया आज को स्विटर उर्दूर अब कर वादी है पड़क सब देख्टेग तो स्नाइपर्स टीम ने जिने शूट किया वो लोग टेररिस्ट नहीं थे, टेगर रॉल रॉबर्स, गडबड, पता लगा लिया, थैंक गड़, तो फिर वो टच अप वाली लड़की, तुम और मुखी, हाँ हाँ, गाड़ी सब मेरी इस तरफ गुमा लिया करो, सर, जो रो होने के बाद नई कहानी शुरू हो गई है, अपना ध्यान उस तरफ लगाईए, वो टच अप वाली और मुखी कुमार मेरी तरफ बेकासूर है, सर, भरोस्ता मत के जिए साथ मिका, सीरियस रहो, सर, वो लड़की सुबह उसे मिलने के लिए ही पैंट्री में आई, वो दुन तुम दोन ने ड्रामा बंद नहीं किया तो गोली मार दूँगा, मार दो सर, अगर एक्स्टा दो पकोडे मांगला तो मनाक देता है अकल नहीं है तुम है, टीटी अरो ना तुम जारा से भी सीरियस नहीं है, मुखी कुमार मेरी आवाद आरी है, आप कौन बोल रहे हैं, लड़की एंजन में फसी हुई है सर तो तुम हांटring गए सरução मेरी जान है क्या कहा हलो हलो मुके मुके कुमार ज़्लत अब ड़ाने किसी बीदरा उसे बचा लीजिए हलो साघ्ला ड़거든 एक बाद आपनों अच्छी तरह से जान लेज़् कि ट्रेन का लोकेशन इस वक्त यहां पर है कैपिटन अर्विन लेकिन ट्रेंड की छथ पर छे टररिस्ट हे लेकिन ट्रेंड के अंदर कितने ट्ररिस्ट chickens सब राबर्स थे तो इंजन के पास वह लड़की और उसके पास कंपार्टमेंट premier है वो लड़का एक साधारन सा वेंडर है सर और वो लड़की एक हीरोईं की टचप गरल है सर मैंने पता कर लिया वो दोनों इनोसेंट हैं मिश्टर अर्विद कोई आतंकवादी ये नहीं कहेगा कि वो आतंकवादी है इनोसेंस का नाटक करते हैं इसके अलावा बीडिया के लोगों का भी कहना है कि वो लोग आतंकवादी हैं आपकी बात पर डिकलियर नहीं कर सकता कि वो आतंकवादी नहीं है मिश्टर अर्विन यू दो वन फिंग उनसे मेरी बात कराएं इसके बाद ही वो इनोसेंट हैं या टेररिस्ट हैं मैं कोई फैसला कर पाऊंगा अर्व आतंकवादी हों का काम नहीं है तो भी ट्रेन में हो क्या रहा है सर There is something wrong I already told you, sir कुछ तो गढ़बढ है उन्होंने इंग्लिश में कहा उसी को हिंदी में ट्रांसलेट कर रहे हो चलिए मेरे साथ ये चलिए में कर क्या करेगा कि अच्छा कर रहा है आटे से बिजली पैता करने वाला है मुखी मुखी मेरी आवाज सुन रहे हो हाँ सर सुना ही दे रहा है सब कॉंटेक्ट हो गया अब यह वाकी-टॉकी मॉबाइल से कनेक्ट हो गया सर उल्हें इस मॉबाइल पर क्पोन करवा कर उनसे बात करवा सकते हैं सर सब पार 203292 तुमारी थेख चाहिए वाट्रेस रोलान जोभी चाहिए गवर्मेंट देने को तैयार है, बोलो तुम्हें क्या चाहिए? मुझे बहुत बड़ी सी सिंगों बढना है, सर्फ वाट? नाटक कर रही हो? नहीं, नहीं, आक्टिंग में मुझे कोई इंटरस्ट नहीं, अनली सिंगेंग, सर् मैं माल लो, तुम सिंगर हो अगर आपको भरोसा नहीं है, तो मेरी चुत्रादीदी मानो सर और शुबाजी से पुछ लीजिए मैं करीबार उनके सामने गार चुकी हूँ, उन्होंने कहा भी था कि मैं बहुत बड़ी सिंगर बन सकती हूँ अरे, बचाने के लिए बोल सर, मैंने कहा था न, वो लोग इनोसेंट है अरे, जब ये बात आपको पता लगी चुकी है, तो अब ये देखना है कि आप कब आकर हमें बचाते हैं इस पागल की बात मन सुनो, हमें आकर बचाओ तुम भी कुछे पागल कह रहे हो नहीं, तुम्हें नहीं बोला मैंने, मैंने तो उनको बोला तुम तो इस हालत में भी इतने समझदारों की तरह बात कर रही हो, तुम्हें ऐसे कौन मोर सकता है वो मुझे आतंकवादी कह रहे थे, वो लोगी पागल है सरोजा, लोको पाइलट को क्या हुआ पाइलेट? इंजन ड्राइवर को बेटी उनकी नाक और मुझे खूर निकला और फिर वो पेहोश होके किर गए वाट? सर, I think he has सा, कहाँ चले गए? मतलब यह आतंकवादियों का काम नहीं है अगर एलपी के साथ ऐसा हुआ है, तो पका यह हुँमन एरा है इसे लिए टेक्निकल समस्या के वज़े से ट्रेन बिना रुके चल रही है ये ट्रेन अगवाद की गई होगी ऐसा कहा जा रहा है सिर्फ इतना ही नहीं इस अगवाई के पीछे चाइना या पाकिस्तान का हाथ पो सकता है ब्रेकिंग न्यूज दिली से चैन नहीं जाने वाली डीसी एक्सप्रेस आतंकवादियों द्वारा अगवाद नहीं की गई है करने वारी लड़की है तो ये ट्रेन केंद्री मंत्री के लिए आतंकवादियों नहीं किया ये अगवाद हो चुगा है मुझे तो पहले ही डावट था सर आतंकवाद ही इंपोर्टेंट लोगों को ही अगवाद करते हैं मौ बंकर अब इसे भी बंद कर दे सर वी अरगवाद के लिए पैनल बोर्ट से पीछे अटकर अपनी पैंट हिलाओ तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है पॉनेरी से मिंजूर ट्रेक है ट्रेन उस पर जा रहा है उसमें क्या परिशानी है बताओ कि सर पॉनेरी मिंजूर के बीच जो ब्रिज है वो बहुत ही वीक है अगर उस पर से ट्रेन 30 किलोमेटर की स्पीड से चल रही है अगर इसी स्पीड में ट्रेन चलती रही तो पक्का वो ब्रिज टूट जाएगा सर शोली भी आगो लूस दे ट्रेन सर हो अरे वो ओल्ड ब्रिज पता चल गया है तो उस और क्यों जाने दे रहे हो क्या यार तुम लोगों को समझ में क्यों नहीं आ रहा है हां शांत हो जा शांत हो जाए सब लोग अपने अपनी सीट पर जाके बैच जाएगे कुछ नहीं होगा हमें बताते क्यों नहीं क्या हो साथ मिनट बार जब यह ट्रेन प्रिंस क्लाउस करेंगे तो एक साथ उंपर जाओगे आप जाकर अपनी जागा बैढ़िए जाए आप लोग अरे मेरे विदे तुम्हारे साथ ही हुआ है चलो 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 उदर यह चल रहे है नशेडी चल जूलना बद कर अ जली करो देखें हम लोगों को इंफोर्मिशन मिली है और हम लोग उसी हिसाब से काम कर रहे है अभी हम आप लोगों को जादा जानकारी देने किस्तिती में नहीं है तो रही देने पता चल जाएगा स्टेट यून टू एल यू हाँ ठीक है सर ब्रिज पे चलो चलो अलो कैसे इंसान हो तुम लोगों की इंसानियत मर चुकी है क्या सर हां ट्रेन में सारे पैसेंजर के हालत खराब होगी और तुम बहस्त कर रहे हो कि ब्रिज गिरेगा या न यह अंग्रेजों का बनाया हुआ है नहीं टूटेगा अपनी सरकार ने बनाया होता तो टूट सकता सर इस ब्रिज को गिरने से बचाने के लिए आप रेलवे डिपार्टमेंट को कुछ मैं केंद्री एक खादी मंत्री हूँ मुझे आज तक अपनी डिपार्टमेंट के बा कर पाएगी या नहीं इससे ज्यादा टेंशन मुखी कुमार और सरोजा का प्यार एक हो पाएगा या नहीं इस बात की है ये नौजवानों में एक चर्चा का विशे बना हुआ है ये सच्चा प्यार जीतेगा या नहीं महबत ये एक्स्प्रेस आगे रुकेगी या नहीं ये वक्त ही बताएगा कैमरमेन रमेश के साथ आई बीसी नियूस के लिए मैं देखा गो मुखी मुझे बहुत डार लग रहा है मुखी अरे मैं भी तुम्हारे साथ भी हूँ जरा सबर रखो हम लोग मर जाएगे मुखी सरोजा, सरोजा, कैसा हम कहा रहे हैं वैसे करोगी तो ट्रेन रुके आएगी, क्या कर पाओगी करोगी ना सर, आप बताएए ये भी ना, क्यो वेकर में हर बात के लिए हाँ हाँ कर रही हो सरोजा, मेरी बात सुरो अच्छा, ये बात है सरोजा, तुम इंजिन की केबिन में जाओ, वाँ डोर ओपन करके अंदर जाओगी तो, सरोजा सरोजा, क्या हुआ, सरोजा, क्या हुआ, सर, मुझेट पगली मिली है, उसे भी आप भगाना शाते हो क्या सरोजा, ये बहुत जरम है, जरम है पीछे ड्राइवर एजे को, उसके भी में जाओ, अंदर जाओगी तो वहाँ, ड्राइवर सीट के बगल में हरे रंग का बटन होगा, उसके राइट में काले रंग का लीवर होगा, वही एमर्जंसी ब्रेक है, उसे खीच कर ट्रेंड रोको रेट क्रीच लीवर की बात तो ठीक है, पर डोर मैंने ट्राइग के ओपर नहीं हो रहा था सरुजा, बस तीन में अपके है, तुम्हारे हाँ जो भी लगे, उससे इंजन के दर्वाजा तोड़ दो, इमर्जंसी ब्रेक लगाओ, ट्रेंड को रोको तुम्हारे हाथों में 742 लोगों की जाने है, प्लीज सरुजा, प्लीज, मैं करूँगी सर, मैं जरूर करके दिखाओ मूँ बज कर अपना, तुम कर सकती हो सरुजा, गो, पौश, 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 पौश योज 75 लखं़ी सरे, जर्ड एम सरे हाथा करे, उसे तोड़ो मिल, पौची-टोकी है वो किर गया, मिर्य हांच से पौशिए वही पकड़ कर बैचचाओ। हां वेच्वा घक्रिज भी आगया हाइ अप्रिज आगया त्इनदश आगया दिक्रिज हागय त्षेभृ बरिज आगया पर भे वो मुझे भ真बशेओ तुम पीछे आगया मुझे बता है परीज आरहा है तुम पीछेओ कधी क्या करते हो वहीं पकड़ेट नहीं सकती है यहां क्यूच ज़िख रहे आई वहां से से तोप यहां पर हो ना बेदी हम सब्सक्राख चलिए है ठीक है बेट जाओ और ठीक से कड़ेट यहां बेट जाओ बेट जाओ डरह ट neatly गूख कि वाया एफ बखर थैन QI कि वाया च। कि वहाया था कि वहाया कि वाया ... ... चाह अजद़ में बोखको! सबक्राएब सरकाएब स Glückत 네ं了 सबन्स way सबंस कर दो दर्श को ध्यान से देखिए रेलवे फाटक के गेत पर जब वहाँ कोई नहीं था तीन नौजवान ट्रेन पर आ रहे प्रेमी उगल के साथ सेलफी लेने की कोशिश में ट्रेन से टकरा कर जान गवा बैठे उसके उपर दो लोग रोमियो जूलिट की तरह डांस करते आ रहे हैं इन जवान बच्चों को देखकर इस ट्रेन का नाम मोहबबत की ट्रेन रखकर एक टीवी चनल टी आरपी बढ़ाने के लिए ये प्यार मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा की बहस कर रहे हैं देश की चिंता छोड़ इन गदों के साथ तीन गदें सेलफी लेने की कोशिश में मर गए हैं उनके घरवालों की हालत क्या हो रही हो गया भी आज इन नौजवानों के लिए लाइफ का मतलब मोज, मस्ती, नशा, अवारागर्दी बस यही सब रह गया है आखिर ये नौजवान कब अपनी जिम्हदारी समझेंगे बिल्कुल सही कहा निखल जी अब दर्शकों के लिए समय हो गया है एक कॉलर लाइन पर है उनका क्या कहना है सुनते हैं नमस्ते हम उनमें टीवी से बोल रहा है नमस्ते मैं मुंबाई से एलेक्स बोल रहा हूं नमस्ते एलेक्स, आप किसे बात करना चाहेंगे निकिल जी से बात करा देजिए कही है एलेक्स अरे क्यों निकिल जी सारी मस्ती का ठेका अकेले आपको ही मिला हुआ है जब गर टी आर्पी बढ़ रही है टी आर्पी के चपकर में तो लोजी क्यों फसा रहा है सच में जैसों को चुनकर हम लोग बहुत बढ़ बढ़ करते हैं अरे भाई जरा सुनो राजनीती में आना आसान बात नहीं है इसके लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है और आप लोगों के दिल बात के क्यों गोपी कट करूं क्या अब कर पकरना ठीके ठीके जन ते मरने ते किसे नी पोर रहा है तू तो हसे गाई न क्योंकि तुम लोग होते ही पे सर्मो बस वाब ऐसे ही चलने थे भाई मैं अभी उसे और बढ़काता हूँ जनता तुम लोगों को गालिया नहीं देती है हलो सिर्फ उन्हें गाली मत दिजे देखिए अलेक्स उन्हें छोड़ दिजे उनके लिए न इतना काफी है उन्हें छोड़ दिजे लेक्स आगे और भी दो लोग हैं उनसे भी कुछ कहिए नौजवानों की जो शस्ती है को मिठाई के दुकान दार जैसी इसकी सकले और सब को चासनी के जैसे गोल-गोल के पिलाता रहता है अब यह देखिए लाल सट वाले को बीच बीच में इंका पूलना बहुत जरूरी है नहीं तो कोई भी डिसकसर पूरी नहीं होगी थिक बोल जाते हैं वेकार की बातों पर इन्हें चर्चा कराने के लिए आप अब मुझे क्यों घ्तित होने चाहिए ब्लीज प्लीज अलेक्स छोली आपने देखा तो अब सच आप समझ गये होंगे अगर बाकी चैनल में ऐसा हुआ होता तो कट करके अभी तक उन्होंने डाल दिया होता लेकिन हम सच दिखाते गए दरसल हमारा मुख्य उद्देश ये है कि हम जंदा की बात को बाहर तक निकाल पाने में कामयाब हो सकें सर कुछ समय पीछे ध्यान से देखते हैं अपनी बहस के मुद्दे को दिखाने के लिए जंता जाए तो दर्शकों बहस के मुद्दे को इस तरह से बदलना ठीक है या ठीक नहीं है इस बारे में हम फिर से बहस करेंगे तब तक के लिए लेते हैं एक च्छोटा सब्सक्राइब माया हां बोलो रिखा माया ट्रीन अभी फॉरेस्ट एरिया में एंचर करने वाली है कुछ देर हमें कवरिश नहीं मिलेगी हलो माया हमारी आवास अपने पहुंच नहीं है हलो सार अरविन सार सार अखिर तरी परेशानी क्या है मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा है अकल है कि नहीं तुझे ट्रेन की कहां जाकर टक्कल होने वाली है पता नहीं है अरे यार बदला लेने का टाइम है क्या यह इस साइब पर जगड़ा करेंगे तो दुनिया हसेगी भै देखने वाले क्या सोचेंगे तू तो एक तब पागल विलन लगता है अरे टनेल आ रहा है बैट जाओ नहीं छड़ूगा मैं तिस से पदला लेका नहीं रहूँगा अरे बैट जाओ जब तक मैं तुम दोरों को मार नहीं देता मैं नहीं जाओंगा आजा आ ना तेरा चाना ही बेटर है दर्शक और ध्यान से देखी रिल्वे फार्टक के गेट पर जब वहां कोई नहीं था तीन नौजवान ट्रेन पर आ रहे हैं प्रेमी यूगल के साथ सेल्फी लेने की कोशिश में ट्रेन से टक्रा कर चानगवा बैठे सर एक सूपर आइडिया है एक हलिकॉप्टर लेकर सीधे ट्रेन के उपर जाकर इंजन के उपर एक सीधी डाल कर मैकेनिक को उतारेंगे तो वो ट्रेन को रोग देखा बेटा लगता है तुन्हें बहुत से इंग्लिश फिल्में देखी है अबारे देश में किसी को चोट ल एक बात वो नहीं है सर आइडिया देने के लिए हॉलिवुट फिल्में देखना ज़रूरी नहीं है सर अकल का इस्तिमाल करना काफ़ी है मुखी मुखी हम चब को बचाने के लिए देखो महां हेली कॉम्टर आहा है ठीक है हाँ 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 अग्षिया झाल ट्रेन को रोकने के लिए की गई आखरी कोशिश भी नाकाम रही इस कोशिश में एक हेलिकॉप्टर का इस्तमाल पिया गया था तुम रोव बद रुख जाओ सरोजा सरोजा मुझे सुन रही हो सरोजा सर उस लटकी के पास वॉकी टॉकी नहीं है मेरे पास है बोलिए सर मुखी इंजिन के डॉर की काश टूट गई है देखो तुम सरोजा को बलो दर्वाजा खोल कर अंदर गाए उसे अंतर तकर ब्रेक लगाने के लिए बलो एमर्जन से ब्रेक लगाने के लिए बलो सेंट्रल लाने में बस फंद्रा मिनेट पचले हैं आखे के लोगाने के लाखे कि अंधर जोटको क करे कि अंधर्चकर उसे अंधर्चकर प्षेंग रिए परेका लगातो अधर्चर घंडलो युक कर्सक्ता है एभगवार्यों क्लेकर लोग्यों Green Button, Green Button, Green Button, Green Button, Green Button, Green Button Green Button, के बाद कौनसा Button? Leaver, हाँ, Leaver, Leaver, Black Leaver, Black यहां तो दो दो Leaver है, कौनसा वाला? Sir, इन दोनों Black Leaver में से कौनसा Leaver खीचना है, Sir? Sorry Sir, अकर बगकर बंबेब, असीन अब पूरी 100, सौ में निकला था अगा, चो में निकल के पागा अग्वार्ण क्या हुआ, रुके नहीं? वहाँ मैंने Leaver को चुआ, तो इसमें से धुआ निकलने लगा क्या? धुआ? हाँ मुके, मुके, क्या हुआ? सर, सब बर्बाद हो गया है, वहाँ सब को चल गया है, सब बता रही है अब क्या होगा, सर, सब खंब हो गया है, क्या है? सर, I think all the electronic devices are short-circuited सर, पूरा पैनल गोट जल गया है, सर अब टेक्निकली ट्रें को रोकना इंपॉसिबल है अब कुछ भी नहीं किया सकता सर, everything is finished इसके यागे सर, आप ऐसी बात कैसे कर सकते है, वो सब हमारे भरोसे है अगर ट्रेंज सेंट्रल पर आगर ठक्रा गई, तो और में से कोई भी नहीं बचेगा, सब के टुक्ले-टुक्ले हो जाएंगे डू सम्थिंग, सर, डू सम्थिंग, डू सम्थिंग से क्या होगा? सारे पैसेंजर्स को बचाना है, तो इंजन और बोगिस को अलग करना होगा कमान, वास्ट डू इंजन को कमपार्टमेंट से अलग कर दिया जाए, तो पैसेंजर्स को बचाये जा सकता है बचाये जा सकता है, ना? येस सर, लेकिन एक एक्सप्रियंस टेक्निशन भी चलती ट्रेंड में कपलिंग को नहीं निकाल सकता सर वो भी ऐसे समय पर मैं कहो भी तो किसको वो लड़का मुखी है न, येस्ट यूजिम सर, गुड आइडिया उसमें इतनी ताकत नहीं कि वो कपलिंग को उठा पाए साथ मिनिट बचे हैं सर, एक्जाटली सिक्स मिनिट्स मोर अलो प्लीज मैं कहनी जब कुछ नहीं कर पाया तो वो कटलेट बेचने वाला क्या कर आएगा सुनो भासकर रेन यहीं पर आकर टक राएगी तू मो सुरेश इसेधिया को क्लियर कर दो सुनी कर दो नहीं मोकी ! मेर बात मोट ! नहीं ! मोकी नहीं ! मोकी ! नहीं मोकी ! मैं जालो ! तुम भी मेरी तरह नहीं हो क्या यह भी कोई सीखने का पते है क전भी haramशे लुखसे अरामसे समल कर गहाँ उसे भी ऐसे इonents इन इंग पहोँ आत्या थाना तूने देखे हिरामसे इंडिया मेर्च जीच गिला कि नहीं, मेरी इज़त बचा ली उसने ए चुप करेगा तू सॉरी ब्रो समलकर सब्सक्राइब मिस्टर मुखिकुमार मिस्टर मुखिकुमार क्या अगर तुम सही सलावाच चेन भी पहुच गए तो तो क्या पहला इंटर्वियू आई बीसी को ही देना होगा हाँ पक्का सुधर ना मत तुम लोग कभी नहीं सुधरोगे नहीं बदलने वाले समझ क्या कुछ अच्छा ही बोल रहे हो वहाँ पर विया कर यहीं बोलना हाँ बिल्कुल जरूर आउंगा यहां सबकी इतनी लगी बड़ी है और इनको इंटर्व्यू चाहिए मुखी तुमसे एक बात पूछू जब तुम इंटर्व्यू दोगे तुम्हें साइड में खड़ी हो सकती हो ना तेरे लिए ही तो सब कुछ है जाने मान सर उस लड़की को इस कंपार्टमेंट में बुलाने के बाद कप्लिंग को निकलवा देते हैं हमारे पास बस पांच मिनट है उसमें इस लड़की की जान बचाने लगे तो ट्रेन ठकरा जाई है तो फिर उस लड़की की जान ठीक है सर अभी करना क्या है यू क्लाइम को अटाओ यू क्लाइम मतला पर एक उल्टा सरिया फसा हुआ है देखो करियर को उठाते हैं वैसा ही कुछ ना सेर आहां बिल्कुल ऐसा ही इसके बाद कप्लिंग के पास एक रिलिशिस क्रू होगा देखो वह चकली मानाने की मशीन होती है वैसी ही ना सर उससे चकली बनाओ नहीं उसे लूज करो हां ओके सर मुखी जल्दी करो मुखी ताइम ने है मुखी तुम कैसे घुमा रहे हो ट्लॉक वाइस घुमाओ अब यह च्लॉक वाइस क्या है उस्सी तरह जैसे घड़ी के काटे घुमते हैं दाहीन हाथ की तरफ सर्फ तरह रह आएट साइड़ी वोल रहे वह खरेक्ट है? एक जन्य से हुआ उएए, भीए गुमआ। भीए, जल्दि भुमाओ मुखी! करे जल्दी करो आइसा ही, दिला करो, धिला करो! करो करो, अल करो! पुरा धिला करणे हो मुखी, जल्दी दिला करो! ताहा डिला कर दिया सर, आहा, अब उस टोईंग हूग को उठाओ, सर हाथकडी जैसा हूग उठाओ, उसे ये करेंगा, वहाथकडी जैसा हूग बनाओगा देखो, इसे पकादगा उठाओ, फास, जल्दी करो मुखी, जल्दी, फास, फास, टाइम नहीं है, जल्दी उठाओ जल्दी करो, जल्दी, जल्दी करो, जल्दी, जल्दी करो, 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 जल्दी जिसे जो काम नहीं आता है उसको वही काम करने के लिए देंगे सब पीछे जाओ पीछे जाओ पीछे जाओ अरे चलो हटो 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 यहाँ से कराओ कराओ कि कराओ कराओ कि क्या अपर ग्रेड इसलिए वह टाइट हो गाई पेशन प्रीज में लोवर ग्रेड वहाँ तरह पाना होगा मुखी तुम सामने चले जाओ दूसरे साइट से कीचो मुखी तुम दूसरे तरफ जाकर निकालो मुखी उस लRedकी को इस तरफ लिया मुखी उस लरगी को इस तरफ ले आओ मेरी जान है वो मॉकी क्या करता जान दे कर लोगों को बचाने की शक्ती सिर्फ प्यार करने वालों के पासी होती है हां लोगों को धोखा देकर जाल नेने के शक्ति सिर्फ हम जैसों के पास होती हुआ आजा तुम यहां के चले आए मेरे साथ तुम भी मने चले आया यहां एक साथ मिलकर सिर्फ जीने के लिए प्यार किया था क्या मुझे भी अब जीने के इच्छा हो जाई है मुखी यह ट्रेन नहीं रोकी जा सकती क्या क्यों नहीं रुक सकती तुम चाहो तो मुझे स्पाइडर मैन या सूपर मैन बढ़ा दो मैं खीचता हूँगा रोक दूगा अब मैंने क्यों-क्यों सपने देखे थे बड़ी सी सिंगर बनूंगी तुमसे शादी करूंगी एक बात सुन लो यह देखो शादी करने वाले शादी करने तक ही लवर्स होते हैं शादी के बाद पती पतनी बनकर, मापाप बनकर, दादा दादी बनकर एक एकर के निकल पड़ते हैं उसके पहले प्यार कप का खत्म हो चुगा होता है हमें देखा ना, आभी भी लवर्स हैं, और मरते बग भी लवर्स हैं कितने लोगों को ऐसा मिलता है, हमारी तरह किस्मत होनी चाहिए जैक, तुमने कहा था एंजन थोड़ी दूर जाकर रुख जाएगा तुम्हारी कोई इच्छा नहीं है मुखी ज्यादा नहीं, पांसो हजार साल, काफी होगा तुम रो क्यों रही हो मरने वाले हैं, और रो हो भी ना रोने से, हम मरेंगे नहीं क्या यह देखो, हमारी मौट है तो दूसरों को रोना होगा हम अपनी मौट पर भला क्यो रोये, समझ गई ना अब हम खुशी से मर सकते हैं मैं गाना गाओ मैं खुशी-खुशी मरने की सोच रहा था नहीं तुम गाओगी तो भी खुशी होगी ना गाओ मेरी सनम् कर दो कर दो कर दो र्लाखक अ फक्रेठेड पिछाख हेत् राफ पिछाख पिछा तो पिछाख तो पिछाख तो पीछाख तो एस की शेठे पिछाख ह 흥े पिछाख पिछाख तो जर बचें जाए, चासे आं ठीजए Saruya..Sara! Saruya, Saruja.. Saruja.. Saruja, जब आधे थे.. Saruja.. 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 otggh.. ey.. 210 Okay? आट अरे कान निकल रहा है तुम्हें कुछ भी रुख सकता है सरकार को पता नहीं था मुखी कुमार, सर, सर, सर मुखी कुमार, चनने आते ही आप पहला इंटरव्यू हमें देंगे ऐसा कहा था न ये बताए सर, अपनी जान की परभाग ये बिना अपने इतना बड़ा रिस्क लिया, ऐसा क्यों किया सर अपनी जान के लिए ही मुखी कुमार, आपके साहसबून काम के लिए आपको अर्जिन अवोड तो मिलना ही जाहिए, इसके अलावा भी आपकी कोई और इच्छा है नहीं, मेरी ऐसी कोई इच्छा तो नहीं है, इसको गाने का बहुत शॉक है, ये बहुत से फिल्मों के डायरेक्टर्स, म्यूजिक डायरेक्टर्स देख रहे होंगे, उन में से किसी को लगे तो इसे एक मौका जरूर थे बस इतना ही कफी होगा मैडम, आप बहुत अच्छी सिंगर हैं क्या, तो प्लीज हमें भी एक गाना गाकर सुनाईए न, अरे नहीं, अभी तो सब कुछ अच्छा अच्छा ही हुआ है, अरे नहीं, तुम ठक गई होगी न, इसलिए, इसलिए, बात में सुना दीजिएगा, ज़रूर गाएगी, प सेलफी ने आय थे न तो, आप तो सब तुम्हारे साथ सेलf तू दे रहे हैं, उससों से रूप करते हैm मेरा स्टूडेंट है, चुप रहाएगा तू, तुझे कुछ बोल रहा है, तूजह ही बोला भी highlighter, तुझे पता तो चल गया होगा कि मैं मिलेटरी में खाना बनाता थ अच्छा तो मिलिटरी में खाना बनाता था आप हैं मुझे मार अच्छा उता ये में लुटा मुझे मार झाल झाल